कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e-pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं वर्ष 2022 के करंट अफेयर के वस्तुनिष्ठ प्रश्न पर। ठीक है, 1 जनवरी 2022 से लेकर के 31 दिसंबर 2022 तक के छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हम प्रैक्टिस करेंगे। वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसे हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। देखिए, 1 जनवरी से लेकर के 31 दिसंबर 2022 तक के सभी प्रश्नों को एक ही वीडियो में कवर कर पाना पॉसिबल नहीं है, इसलिए जो वीडियो है ये आपके दो पार्ट में आएगा। आज इसका Part- 1 आया आ रहा है, अभी 4-5 दिन में इसका दूसरा पार्ट अभी जल्द से जल्द मैं लाने का कोशिश करूंगा। ठीक है, आज के इस वीडियो में हम जुलाई से लेकर के दिसंबर 2022 तक के छत्तीसगढ़ करंट अफेयर के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को प्रैक्टिस करेंगे और उसके बाद जो 4-5 दिन में जो दूसरा वीडियो आएगा उसमें हम जनवरी से लेकर के जून तक के, जनवरी से लेकर जून 2022 तक के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। देखिए, CGPSC e-pathshala का करंट अफेयर मैगजीन मार्केट में अवेलेबल हो चुका है, जिसे आप अपने नजदीकी बुक डिपो में जाकर के ले सकते हैं। और साथ ही साथ आप हमारा एक Mobile App भी लॉन्च हुआ है आपका CG Books Kart dot com के नाम से। CG Books Kart में भी जाकर के आप इस बुक को ऑनलाइन ऑर्डर करके अपने घरों में कुरियर के माध्यम से मंगवा सकते हैं। ठीक है, यहां पर आपके कुछ बुक डिपो के नाम और वो बुक डिपो कौन से शहर में है, बुक डिपो का कॉन्टैक्ट नंबर, सारा लिस्ट यहां पर दिया हुआ है। आप इन बुक डिपो में जाकर के डायरेक्ट बुक ले सकते हैं। और साथ ही साथ आप इस Mobile App को डाउनलोड कर लीजिएगा, CG Books Kart. इस Mobile App में जाकर के आप हमारे इस छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर के मैगजीन के साथ साथ छत्तीसगढ़ के जितने भी फेमस पब्लिशर्स हैं उनकी बुक को भी ऑनलाइन ऑर्डर करके कुरियर के माध्यम से अपने घरों में फ्री होम डिलीवरी के माध्यम से मंगा सकते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं टॉपिक। ध्यान दीजिए, पहला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा, हाल ही में चर्चा में रहा क्रोमियम और निकल भंडारित क्षेत्र केलवार डबरी और भालूकोना, केलवार डबरी और भालूकोना ये किस जिले में स्थित है? पहला है आपका महासमुंद, दूसरा है कबीरधाम, तीसरा मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी और चौथा है खैरागढ़ छुईखदान गंडई। ठीक है, देखिए एक चीज पहले ध्यान देना, जो पहली बार आप एग्जाम देने वाले हैं या जो ऑलरेडी 3-4 अटेम्प्ट दे चुके हैं, जब कभी भी कोई भी एक नए क्षेत्र का नाम सुनते हैं ना, तो सबसे पहला उनका ध्यान आकर्षित करेगा आपके नवगठित जिले, यानी कि जो 5 नए जिलों का गठन किया गया है वर्ष 2022 में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। सबसे पहले अनुमान यही लगाया जाएगा, क्योंकि क्या होता है छत्तीसगढ़ के सभी स्थानों का नाम हर कोई नहीं जानता, लेकिन जब कभी कोई यूनिक प्रश्न आएगा ना, तो गलती क्या करेंगे कि सबसे पहले जो नवगठित जिले, हो सकता है कि ये जो नए नाम है ये नवगठित जिले से ही हो, ये गलती कभी भी मत करना। ठीक है, निगेटिव मार्किंग होता है आपके एग्जाम में, तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ करके, सोच समझ करके, अगर आप 100% श्योर है कि इस क्वेश्चन का आंसर यही होना चाहिए, तभी उस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। वरना जनरली जो है एक स्टूडेंट की टेंडेंसी क्या रहती है कि जो करंट का जो एकदम हाईलाइटेड टॉपिक है, जैसे कि लास्ट ईयर का हमारा हाईलाइटेड हाईलाइटेड टॉपिक क्या रहा, पांच नवगठित जिले, ठीक है, जो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा जो पांच जिलों का गठन किया गया, मोहला मानपुर, अंबागढ़ चौकी, खैरागढ़, छुईखदान, गंडई, सारंगढ़, बिलाईगढ़, सक्ती, आपके मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ऐसा वो अनुमान लगा रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान से सोच समझ कर क्वेश्चन अटेम्प्ट करना। देखिए ये जो क्रोमियम और निकल है, क्रोमियम और निकल का जो उपयोग है ये स्टील इंडस्ट्री में होता है, ठीक है। स्टील इंडस्ट्री में यानी कि जंग रहित लोहे बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसका जो भंडारित क्षेत्र है वो है आपके केलवार डबरी और दूसरा है आपका भालूकोना। केलवार डबरी और भालूकोना ये किस जिले में स्थित है, तो ध्यान दीजिएगा ये मौजूद है आपके महासमुंद जिले में। महासमुंद जिले का केलवार डबरी और भालूकोना जहां पे क्रोमियम और निकल का भंडारण है। हाल ही में ये चर्चा में क्यों रहा, क्योंकि ये जो दो आपके क्रोमियम और निकल भंडारित क्षेत्र है उसमें से ये केलवार डबरी, इसकी नीलामी की गई थी, ऑनलाइन इसकी नीलामी की गई थी और इसकी नीलामी जीती है वेदांता ग्रुप ने। किसने? वेदांता ग्रुप ने। वेदांता ग्रुप ने जो है इसकी ऑनलाइन नीलामी जीती है। अब ये जो आपका वेदांता ग्रुप है, अब ये केलवार डबरी में क्रोमियम और और निकल का उत्खनन प्रारंभ करेगा, ठीक है। देखिए ये जो दो है आपके केलवार डबरी और भालूकोना, जिसमें से एक की नीलामी जीती है वेदांता ग्रुप ने। जल्द ही इस भालूकोना का भी आपका ऑनलाइन नीलामी इसका भी किया जाएगा। तो वेदांता ग्रुप अब केलवार डबरी में कोयला और निकल का उत्खनन करेगा। इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट प्रश्न पूछ सकता है कि वेदांता ग्रुप ने जो है छत्तीसगढ़ के किस आपके क्रोमियम या और निकल भंडारित क्षेत्र की ऑनलाइन नीलामी जीती है, तो कौन सा है, वो है आपके केलवार डबरी, ठीक है। और यह प्रश्न पूछेगा कि केलवार डबरी और भालूकोना क्रोमियम और निकल भंडारित क्षेत्र किस जिले में स्थित है, यह है आपके महासमुंद जिले में, ठीक है। तो ऐसे अलग अलग तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है आपका महासमुंद। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है जैन धर्म का एक प्रमुख तीर्थ स्थल नासिया तीर्थ, यह किस नदी के तट पर स्थित है? Option A Mahanadi, option B Kharun नदी, ऑप्शन सी शिवनाथ नदी, ऑप्शन डी अरपा नदी, ठीक है। देखिए ये जो आपका नासिया तीर्थ है, ये नासिया तीर्थ आपके दुर्ग जिले में स्थित है। कौन से जिले में? दुर्ग, दुर्ग जिले में स्थित है। आप में से बहुत लोग अनुमान लगा लिए होंगे इसका आंसर, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर होगा आपका शिवनाथ नदी। दुर्ग जिले के शिवनाथ नदी में स्थित है आपका नासिया तीर्थ। नासिया तीर्थ, ये जो नासिया तीर्थ है यहां पर आठवें जैन तीर्थंकर, आठवें जैन तीर्थंकर, जैन तीर्थंकर भगवान चंद्रप्रभ, भगवान चंद्रप्रभ की प्रतिमा यहां पर स्थापित की गई है, ठीक है। भगवान चंद्रप्रभ की यहां पर प्रतिमा स्थापित की गई है। भगवान चंद्रप्रभ जिनका जो आपका जो इनका प्रतीक चिन्ह है आपका वर्धमान चंद्र, ठीक है, यानी कि आधा चंद्रमा जो है इनका प्रतीक चिन्ह है। टोटल 24 जैन तीर्थंकर हुए, उन हर एक जैन तीर्थंकर का अपना एक प्रतीक चिन्ह होता था। वैसे ही आठवें जैन तीर्थंकर भगवान चंद्रप्रभ का जो प्रतीक चिन्ह है वो है वर्धमान चंद्रमा, यानी कि आधा चांद, ठीक है। अब ये चर्चा में क्यों रहा? क्योंकि ये जो आपका आठवें जैन तीर्थंकर की जो प्रतिमा स्थापित की गई है नासिया तीर्थ में, यह देश की, ठीक है, देश की सबसे ऊंची, सबसे ऊंची भगवान चंद्रप्रभ की पद्मासन, पद्मासन यानी कि बैठा हुआ पद्मासन प्रतिमा है, ठीक है। भगवान चंद्रप्रभ की देश की सबसे ऊंची पद्मासन प्रतिमा है, जिसकी ऊंचाई है आपकी 21 फीट, 21 फीट ऊंची देश की सबसे ऊंची भगवान चंद्रप्रभ की पद्मासन प्रतिमा, ठीक है, जो कि शिवनाथ नदी के तट पर स्थापित की गई है। यहां पे मंदिर का निर्माण हुआ है। अभी जो है इसी आपके जनवरी के महीने में ही इस मंदिर का भी उद्घाटन हो चुका है। तो प्रश्न पूछा जाएगा कि नासिया तीर्थ किस धर्म संबंधित है? जैन धर्म का एक प्रमुख केंद्र है। दुर्ग में ही एक और आपका मौजूद है शहर जिसका नाम है नगपुरा। नगपुरा वो भी आपका एक प्रमुख जैन, एक आपका प्रमुख जैन धर्म का केंद्र है, ठीक है। वहां पे पार्श्वनाथ की प्रतिमा है। किसकी प्रतिमा है? तेईसवें जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ की प्रतिमा है। कहां पर? नगपुरा में। नगपुरा यह भी आपके दुर्ग जिले में स्थित है। दुर्ग जिले का नगपुरा, जहां पर आपके तेईसवें जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ की प्रतिमा है, पार्श्वनाथ। अब शिवनाथ नदी के तट पर एक और जैन तीर्थंकर की प्रतिमा स्थापित हुई है। कौन से नंबर के है? आठवें जैन तीर्थंकर भगवान चंद्रप्रभ। अच्छा, एक चीज मैं आप लोग को बता रहा हूं, बहुत से कोचिंग सेंटर और बहुत से पब्लिकेशन अब काफी बदमाशी कर रहे हैं। किस प्रकार की बदमाशी कर रहे हैं? अभी एक पब्लिकेशन से कांटेक्ट करने का मैं कोशिश कर रहा हूं, नाम मैं अभी अभी नहीं बताऊंगा, फिलहाल उनको मैं चेतावनी देकर के छोड़ रहा हूं। मैं क्या करता हूं, जो आपके हर महीने जो आपको करंट अफेयर के जो कंटेंट पढ़ाता हूं, उसमें आपको ये डिजिटल बोर्ड के माध्यम से पढ़ाता हूं, उसमें स्लाइड्स पढ़ाता हूं, पहला स्लाइड, दूसरा स्लाइड, तीसरा स्लाइड, एक एक करके आपको पढ़ाता हूं। अब ये पब्लिशर्स क्या करते हैं, इसी से कंटेंट उठा करके वस्तुनिष्ठ प्रश्न बना करके उसका व्याख्यात्मक उत्तर लिख करके, जो मैं आपको बोल के बताता हूं उसका व्याख्यात्मक उसका वर्णन करके मार्केट में अपनी बुक पब्लिश कर देते हैं। तो ऐसा गलती मत कीजिए। अभी तो मैं फिलहाल वार्निंग देकर के मैंने एक पब्लिकेशन को छोड़ा है, लेकिन अगर दोबारा गलती दोहराई गई, वही पब्लिकेशन नहीं, किसी भी पब्लिकेशन या किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट के द्वारा, पहले ही मैंने किया है, बहुत से अच्छे प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थान का भी मैंने प्रूफ के साथ उसकी धोखाधड़ी लोगों के सामने लाई है, ठीक है। तो ये गलती मत कीजिएगा। अगर वीडियो, मेरे को मालूम है कि बहुत से कोचिंग आपके इंस्टीट्यूट के टीचर्स और साथ साथ पब्लिशर्स भी इस वीडियो को देखते हैं, तो चोरी करने की कोशिश मत कीजिए, अपना मेहनत कीजिए, अपना कंटेंट लाइए, साफ सुथरा काम कीजिए। धोखाधड़ी करेंगे तो सोशल मीडिया के माध्यम से आप लोगों की धोखाधड़ी सबके सामने ला दूंगा, ठीक है। फिर लोगों को जवाब देना आपका काम है, ठीक। फिर बाद में फोन करके फिर माफी मांगते हो और अपना भी डिस्टर्ब होते हो और मुझे भी डिस्टर्ब करते हो, ठीक है। तो जैन धर्म का प्रमुख तीर्थ स्थल नासिया तीर्थ किस नदी के तट पर स्थित है? शिवनाथ नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। यहाँ पे राजस्थान, यहाँ पे जो है राजस्थान से एक पत्थर ला करके, विशाल पत्थर, एक एकाश्म पत्थर ला करके उसे तराश करके भगवान चंद्रप्रभ की प्रतिमा बनाई गई है, ठीक है।
इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में खेलो इंडिया स्कीम के तहत भारत खेल प्राधिकरण द्वारा प्रदेश के कुल कितने खेलो इंडिया सेंटर के स्थापना की मंजूरी मिली है? ठीक है, तो ऑप्शन ए है सात, ऑप्शन बी है आपका नौ, ऑप्शन सी है ग्यारह, ऑप्शन डी है चौदह। ठीक है, यहां पे ध्यान देना, इसमें क्या बोला है, हाल ही में, हाल ही में खेलो इंडिया स्कीम के तहत, खेलो इंडिया स्कीम के तहत भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा प्रदेश में कुल कितने खेलो इंडिया सेंटर के स्थापना की मंजूरी मिली है? तो इसका आंसर होगा सात। ठीक है, हाल ही में बोल रहा है करके है आपका सात, लेकिन इस सात से पहले भी आपके केंद्र सरकार के द्वारा यानी कि भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा सात आपके सेंटर की मंजूरी पहले भी मिल चुकी है। तो पहले का सात और अभी का सात टोटल हो गया आपका चौदह। ठीक है, टोटल आपके चौदह खेलो इंडिया सेंटर को मंजूरी मिल चुकी है। प्रश्न क्या पूछ रहा है उसको ध्यान में रख करके, उसे जो है ध्यान में रख करके अपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिएगा। देखिए अभी जो सात को जो मंजूरी मिली है हाल ही में, वो है आपके बालोद में, बलौदा बाजार, पाटन दुर्ग, कांकेर, रायपुर, रायगढ़ और आपके सुकमा में। बालोद में वेट लिफ्टिंग से संबंधित आपके खेलो इंडिया सेंटर को अनुमति मिला है। बलौदा बाजार में फुटबॉल, पाटन दुर्ग में कबड्डी, आपके कांकेर में खो खो, रायपुर में वेट लिफ्टिंग, रायगढ़ में बैडमिंटन और सुकमा में फुटबॉल खेल से संबंधित खेलो इंडिया सेंटर को अनुमति मिली है। ठीक है, ये तो इन, इनको अनुमति अभी मिली है, इससे पहले शिवतराई बिलासपुर में तीरंदाजी सेंटर, बीजापुर में तीरंदाजी सेंटर, राजनांदगांव में हॉकी सेंटर, जसपुर में हॉकी सेंटर, गरियाबंद में वॉलीबॉल वॉलीबॉल सेंटर, नारायणपुर में मलखम सेंटर, अंबिकापुर में फुटबॉल सेंटर। देखिए नारायणपुर जो है हमारे छत्तीसगढ़ का जो नारायणपुर जिला है ये मलखम के लिए काफी फेमस है, तो इसको याद रखना। ठीक है, इसके अलावा जो आपका बीजापुर है ये तीरंदाजी के लिए काफी फेमस है, तो इसको थोड़ा सा याद रखना। ठीक है, तो ये सभी के सभी सेंटर को याद रखिएगा। खेलो इंडिया स्कीम के तहत टोटल अभी हमारे प्रदेश में चौदह खेलो इंडिया सेंटर को अनुमति मिल चुकी है अब तक। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है बिलासपुर नागपुर बिलासपुर के मध्य चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा कब किया गया? ऑप्शन ए 11 नवंबर 2022, ऑप्शन बी 12 नवंबर 2022, ऑप्शन सी 11 दिसंबर 2022, ऑप्शन डी 12 दिसंबर 2022। ठीक है, तो देखिए वंदे भारत एक्सप्रेस, ये जो वंदे भारत एक्सप्रेस है ये बिलासपुर नागपुर और बिलासपुर के मध्य चल रहा है। ठीक है, यानी कि बिलासपुर टू नागपुर, फिर वापस आपका बिलासपुर। देखिए ये जो आपका, ये जो वंदे भारत एक्सप्रेस है ये इंजन रहित है। ठीक है, इसमें इंजन नहीं है। इसमें टोटल आपके 16 कोच है, टोटल आपके 16 कोच है, ठीक है, 16 कोच यानी कि 16 बोगिया है, जिसमें 1128, 1128 यात्री इसमें एक बार में सफर कर सकते हैं, ठीक है। इसकी मैक्सिमम स्पीड है आपका 130 किलोमीटर प्रति घंटा, इसकी मैक्सिमम स्पीड है, ठीक है। ये जो आपका वंदे वंदे भारत एक्सप्रेस है, ये शनिवार दिन छोड़ करके सप्ताह में छह दिन चलेगा, सोम, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और रविवार, शनिवार छोड़ करके सप्ताह में छह दिन इसका परिचालन किया जाएगा, ठीक है। और ये जो वंदे भारत एक्सप्रेस जो है, जो बिलासपुर से नागपुर के मध्य चल रहा है, ये टोटल छह स्टेशनों में इसका स्टॉपेज है। जो भी बता रहा हूं उसको ध्यान रखना। एक है आपका बिलासपुर, बिलासपुर के बाद अगला है आपका रायपुर, रायपुर के बाद दुर्ग, दुर्ग के बाद आपका राजनांदगांव, राजनांदगांव के बाद गोंदिया और गोंदिया के बाद आपका नागपुर। टोटल छह आपके स्टेशनों में ही इसका स्टॉपेज है, ठीक है। इसको भी याद रखना, ठीक। इसका जो आपका ट्रेन का नंबर याद रख सकते हैं, रख लीजिएगा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बीस आठ सौ पच्चीस और आठ सौ छब्बीस, ये दो ट्रेन नंबर है, ठीक है। बिलासपुर टू नागपुर, नागपुर टू बिलासपुर, वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन छह स्टेशनों में स्टॉपेज है, सप्ताह में छह दिन चलेगा, शनिवार दिन छोड़ करके, ठीक है। अब हाँ, प्रश्न क्या है कि नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन कब किया, तो ध्यान दीजिएगा, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन 11 दिसंबर 2022 को किया गया, जबकि यात्रियों ने इसमें सफर करने की शुरुआत करी थी उसके अगले दिन 12 दिसंबर 2022 से, ठीक है। प्रश्न क्या पूछ रहा है उसको ध्यान देना। नरेंद्र मोदी जी ने उद्घाटन कब किया था? 11 दिसंबर 2022 को, जबकि यात्रियों ने इसमें सफर करना प्रारंभ किया कब? उसके अगले दिन 12 दिसंबर 2022 से, ठीक है। इंजन रहित है, सप्ताह में छह दिन चलता है, याद रखना। नेक्स्ट देखिए, मध्य भारत का सबसे बड़ा जैन दादाबाड़ी कहां स्थित है? देखिए, मध्य भारत का जो सबसे बड़ा जैन दादाबाड़ी है ये कहां स्थित है? रायपुर, सिरपुर, प्रज्ञागिरी और आपका अंबिकापुर। मध्य भारत का सबसे बड़ा जैन दादाबाड़ी, जैन दादाबाड़ी यानी कि आप इसे एक जैन मंदिर भी बोल सकते हैं, यह मौजूद है आपके रायपुर में, रायपुर के एमजी रोड में मौजूद है, ठीक है। ये कोई नया निर्माण नहीं हो रहा है, इसका जीर्णोद्धार किया जा रहा है। ये जो आपका मध्य भारत की जो सबसे बड़ी जैन दादाबाड़ी है, ये पंद्रहवें जैन तीर्थंकर को समर्पित है, ठीक है। पंद्रहवें जैन तीर्थंकर धर्मराज को संबंधित है, ठीक है, सॉरी धर्मनाथ को संबंधित है। कुछ जगह धर्मराज लिखा हुआ मिलेगा, कुछ जगह धर्मनाथ लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। पंद्रहवें जैन तीर्थंकर आपके धर्मनाथ को ये समर्पित है। ये जो आपकी जो जैन दादाबाड़ी है, ये हमारे प्रदेश की एक लौता ऐसा मंदिर है जिसमें पांच शिखर है, ठीक है, जिसमें जो है आपके पांच शिखर है, ठीक। तो बस याद रखिए कि मध्य भारत की सबसे बड़ी जैन दादाबाड़ी, क्योंकि ये काफी चर्चा में है, ठीक है, मार्च 2023 तक जो है इसका भी उद्घाटन होना है। तो मध्य भारत की सबसे बड़ी जैन दादाबाड़ी ये कहां पर स्थित है? ये मौजूद है आपके रायपुर में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय के अंतर्गत दिसंबर 2022 तक के स्थिति में कुल कितने विद्यालय संचालित है? ठीक है, कुल कितने विद्यालय संचालित है? ऑप्शन ए दो चालीस अंग्रेजी माध्यम, तीस हिंदी माध्यम, दो सौ बयालीस अंग्रेजी माध्यम, इकतीस हिंदी माध्यम, दो सौ चौवालीस अंग्रेजी माध्यम, पैंतीस हिंदी माध्यम और दो सौ सैंतालीस अंग्रेजी माध्यम और बत्तीस हिंदी माध्यम। ठीक है, देखिए प्रदेश सरकार के द्वारा स्वामी आत्मानंद स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय योजना शुरू किया गया। प्रारंभ में इसमें केवल अंग्रेजी माध्यम की स्कूल ओपन किए जा रहे थे, अब जो है इसमें हिंदी माध्यम के स्कूल भी इसमें ओपन किए जा रहे हैं। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, अभी दिसंबर 2022 तक की स्थिति में स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय योजना के अंतर्गत टोटल दो सौ सैंतालीस अंग्रेजी माध्यम और 32 हिंदी माध्यम स्कूल जो है ये संचालित है। ठीक है, चालू है, रनिंग है, संचालित है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, प्रदेश सरकार के द्वारा टोटल 718 विद्यालय चिन्हित किए गए हैं। ठीक है, 718 विद्यालय जो है चिन्हित किए गए। कोई नया स्कूल नहीं बना रही है सरकार, जो पुराने जो गवर्नमेंट स्कूल है उन्हीं उन्हीं को जो है डेवलप करके उन्हें स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्यालय बना रही है। ठीक है, प्रदेश सरकार के द्वारा पूरे छत्तीसगढ़ में से 718 विद्यालयों का चयन किया गया। 718 विद्यालयों में से अभी वर्तमान में दो सौ सैंतालीस अंग्रेजी माध्यम संचालित है, बत्तीस उत्कृष्ट हिंदी माध्यम के जो आपके विद्यालय है संचालित है, और अभी आगामी वर्ष में चार सौ उनचालीस, चार सौ उनचालीस जो है ये प्रस्तावित है। ठीक है, इनका जो है डेवलपमेंट किया जाएगा। इतने में से इतना रनिंग में है और बाकी बचा हुआ जो चार सौ उनचालीस है ये इस सत्र के लिए प्रस्तावित है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत किस तिथि से हुई? 24 अप्रैल 2022, 1 मई 2022, 18 दिसंबर 2022, 2 नवंबर 2022। मुख्यमंत्री मितान योजना क्या है? मुख्यमंत्री मितान योजना ये मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा शुरू की गई एक योजना जिसके माध्यम से प्रदेश के जो निवासी है ये घर बैठे, ठीक है, घर बैठे तेरह प्रकार के शासकीय सेवाओं का जो है दस्तावेज अपने घरों में मंगवा सकते हैं। इसके लिए एक आपका मोबाइल, सॉरी, एक आपका नंबर भी जारी किया गया है वन फोर फाइव फोर फाइव। इस नंबर पर कॉल करके मितान को अपने घर में बुला सकते हैं और जो भी जरूरी दस्तावेज आपको बनवाने हैं उससे संबंधित एक मितान आपके घर में आएगा, संबंधित डॉक्यूमेंट लेकर के जाएगा और कुछ दिनों के पश्चात जो भी आप डॉक्यूमेंट बनवाना चाहते हैं, तेरह प्रकार के डॉक्यूमेंट इसके अंतर्गत बनाए जा रहे हैं, तो उन डॉक्यूमेंट को ला करके आपके घरों में छोड़ेगा। ठीक है, जो मुख्यमंत्री मितान योजना है इसकी शुरुआत 1 मई 2022 को हुई। 1 मई 2022 अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा आपके मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत हुई। ठीक है, जिसमें ध्यान दीजिएगा, जिसमें टोटल प्रारंभ में तेरह प्रकार के शासकीय सेवाओं का या तेरह प्रकार के जो आपके शासकीय सेवाओं का लाभ ले सकते थे, यानी कि जरूरी दस्तावेज घर बैठे बनवा सकते थे। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये जो मुख्यमंत्री मितान योजना है, मुख्यमंत्री मितान योजना प्रदेश के आपके टोटल चौदह नगर निगम, नगर निगम में जो है ये आपका पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे शुरू किया गया है। यानी कि अभी वर्तमान में जो आपके 14 नगर निगम है हमारे प्रदेश में, उन 14 नगर निगम में ये योजना संचालित है। आने वाले समय में इसका विस्तार पूरे छत्तीसगढ़ में किया जाएगा। ठीक है, अभी हाल ही में चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि एक नवंबर, एक नवंबर 2022 को, एक नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा घोषणा किया गया कि जीरो से लेकर के पांच वर्ष तक के बच्चों का आधार कार्ड भी, ठीक है, इनका जो आपका आधार कार्ड है वो भी इस मुख्यमंत्री मितान योजना के माध्यम से बनाया जा सकता है। और आपके अठारह दिसंबर, 18 दिसंबर 2022 को, यानी कि गुरु घासीदास जी की जन्म जयंती के अवसर पर घोषणा किया गया कि घर बैठे अब पैन कार्ड भी बनवाया जा सकता है। यानी कि 13 और 2 15, तो अब जो है वर्तमान में कुल 15 प्रकार की शासकीय सेवाएं जो है इस मुख्यमंत्री मितान योजना के अंतर्गत शामिल है। ठीक है, तो इसको याद रखना है कि मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत कब हुई? 1 मई 2022 को अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस के अवसर पर इसकी शुरुआत हुई। ठीक है, नेक्स्ट है 6 दिसंबर 2022 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी द्वारा इंदा गांव में लघु वन उपज उत्पाद ग्रामीण उद्यम पार्क का भूमि पूजन किया गया। यह किस जिले में स्थित है? Option A Bastar, option B Kanker, option C Dhamtari, option D Gariaband. देखिए इंदा गांव, इंदा गांव में लघु वन उपज उत्पाद ग्रामीण उद्यम पार्क का भूमि पूजन किया गया। भूमि पूजन किया गया यानी कि अभी प्रस्तावित है, बन के भी तैयार नहीं हुआ है। अब यह है क्या लघु वन उपज उत्पाद या फिर ग्रामीण उद्यम पार्क? यहां पर जो है आपके लघु वन उपज का और कृषि उपज के अलग-अलग प्रसंस्करण केंद्र यानी कि प्रोसेसिंग यूनिट स्थापित किए जाएंगे। कोई एक प्रोसेसिंग यूनिट नहीं, मल्टीपल प्रोसेसिंग यूनिट, मल्टीपल्स आपके बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के यहां पे जो है आपके प्रसंस्करण केंद्र स्थापित किए जाएंगे। जैसे चिरौंजी प्रसंस्करण केंद्र, लाख प्रसंस्करण केंद्र, महुआ प्रसंस्करण केंद्र, ठीक है, ऐसे अलग-अलग जो है बहुत सारे यहां पे प्रसंस्करण केंद्र स्थापित किए जाएंगे। उन सभी प्रसंस्करण केंद्र को कहा जा रहा है आपके ग्रामीण उद्यम पार्क, जो कि इंदा गांव में है। अब ये इंदा गांव किस जिले में है, ध्यान दीजिएगा, ये इंदा गांव है आपके गरियाबंद जिले में, गरियाबंद जिले के देवभोग, देवभोग ब्लॉक में, ठीक है, देवभोग गरियाबंद इंदा गांव में आपका लघु वनोपज उत्पाद ग्रामीण उद्यम पार्क यहां पर प्रस्तावित है। इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है गन्ना मोलासिस से एथेनॉल बनाने का पहला प्लांट स्थापित किया जा रहा है। ऑप्शन ए भोरमदेव शक्कर कारखाना, बी महामाया शक्कर कारखाना, सी मां दंतेश्वरी शक्कर कारखाना, डी सरदार वल्लभ भाई पटेल शक्कर कारखाना। अब यह है क्या, देखिए गन्ना का मोलासिस का मतलब क्या होता है, जब गन्ने के रस से शक्कर निकलने के बाद, शक्कर निकालने के पश्चात जो उसका बचा हुआ अपशिष्ट है वो कहलाता है मोलासिस। से एथेनॉल बनाने का पहला प्लांट ये कहां स्थापित किया जा रहा है? देखिए ये स्थापित किया जा रहा है आपके भोरमदेव शक्कर कारखाना, भोरमदेव शक्कर कारखाना कवर्धा में, ठीक है, कवर्धा या कबीरधाम, यहां पर जो है ये स्थापित किया जा रहा है, ठीक है। देखिए प्रदेश सरकार जो है आ, एक तो आपके गन्ना के मोलासिस से, इसके अलावा अनाज से, मक्का से जो है वो एथेनॉल बनाने का प्रयास कर रही है, क्योंकि आज के जो दौर है, आज के दौर में जो है पेट्रोल की डिमांड काफी ज्यादा है। लेकिन पेट्रोल की बढ़ती मांग को देखते हुए अब जो है देखिए पेट्रोल की उपलब्धता बहुत ही लिमिटेड है। केंद्र सरकार के द्वारा पेट्रोल में आपका लगभग टेन परसेंट, टेन परसेंट तक जो है आपके एथेनॉल मिलाने का परमिशन है, यानी कि 90% पे-, पेट्रोल और 10% आपका एथेनॉल। प्रदेश सरकार चाह रही है कि हमारे छत्तीसगढ़ में एथेनॉल प्लांट स्थापित हो और ये 10% को बढ़ा करके हम 20% कर सके, यानी कि 80% पेट्रोल और आपका 20% एथेनॉल। तो इसके लिए जो है प्रदेश सरकार जो है अनाज से, मक्का से, गन्ना से जो है एथेनॉल निर्माण करने का जो है प्लांट स्थापित कर रही है। तो देखिए ध्यान दीजिएगा, गन्ने के मोलासिस से एथेनॉल बनाने का प्लांट ये स्थापित हो रहा है या शुरू होने वाला है आपके भोरमदेव शक्कर कारखाना कवर्धा में। ठीक है, भोरमदेव शक्कर कारखाना कवर्धा में जो है ये शुरू होने वाला, जनवरी 2023 में शुरू हो जाएगा, ऐसा न्यूज आया था। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका हाल ही में भानु प्रतापपुर विधानसभा सीट उपचुनाव के परिणाम स्वरूप इस क्षेत्र के विधायक कौन बने हैं। ठीक है, देखिए भानु प्रतापपुर जो विधानसभा सीट है यहां पर जो आपके विधायक थे वो थे आपके मनोज मंडावी जी। ठीक है, स्वर्गीय मनोज मंडावी, मनोज मंडावी, इन मनोज मंडावी जी का अभी हाल ही में इनका निधन हो गया। ठीक है, हार्ट अटैक से जो है इनका निधन हो गया। मनोज मंडावी जी जो कि भानु प्रतापपुर विधानसभा सीट से विधायक थे और साथ ही साथ हमारे प्रदेश के पांचवी विधानसभा के पांचवी विधानसभा के उपाध्यक्ष भी थे। ठीक है, प्रदेश के पांचवी विधानसभा के क्या थे? पांचवी विधानसभा के उपाध्यक्ष भी थे। ठीक, उपाध्यक्ष, ठीक, इनका निधन हो गया, जिसके पश्चात इस सीट पर जो है आपके उपचुनाव कराया गया। उपचुनाव के पश्चात नए विधायक कौन बने हैं? Option A Brahmanand Netam, option B Bhima Mandavi, option C Manoj Mandavi, option D आपके सावित्री मंडावी। तो ध्यान दीजिएगा कौन बने हैं, वो है आपके सावित्री मंडावी जी, जो कि आपके मनोज मंडावी जी की ही पत्नी है। ठीक है, ये आपके कांग्रेस कैंडिडेट थी, कांग्रेस, ठीक है, कांग्रेस कैंडिडेट सावित्री मंडावी जी। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इनका नाम याद रखिएगा। देखिए जैसे अगर हम बात करें हमारे प्रदेश में अब तक टोटल पांच विधानसभा सीट पे जो है आपके उपचुनाव हो चुके हैं। ठीक है, हमारे प्रदेश में अब तक जो है टोटल पांच विधानसभा सीट में उपचुनाव हुए हैं। एक आपका चित्रकूट जहां पे दीपक बैज थे, जिन्हें जो कि आपके लोकसभा के सदस्य बने, जिसके पश्चात उन्होंने त्याग पत्र दिया और यहां पर फिर से उपचुनाव हुआ जिसमें आपके रज, राजमन बेंजाम कांग्रेस कैंडिडेट ये आपके विधायक बने। दंतेवाड़ा जहां पे भीमा मंडावी जी थे, इनका नक्सलवाद न, न, नक्सलाइटों के द्वारा इनका हत्या कर दिया गया, जिसके पश्चात ये सीट रिक्त हुआ और फिर देवती कर्मा जो है ये कांग्रेस से इस आपके दंतेवाड़ा विधानसभा सीट से विधायक बनी। मरवाही जो कि हमारे प्रदेश के पहले जो मुख्यमंत्री थे अजीत जोगी जी, उनका यहां पर आपका ये वहां पर आपका विधानसभा सीट था। अजीत जोगी जी के निधन के पश्चात यहां पर बने हैं कांग्रेस कैंडिडेट के के ध्रुव। खैरागढ़, जहां पर आपके जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ के देवव्रत सिंह यहां से आपके विधायक थे, इनके निधन के पश्चात यशोदा वर्मा कांग्रेस कांग्रेस कैंडिडेट यशोदा वर्मा यहां से विधायक बनी और भानु प्रतापपुर के मनोज मंडावी जी जिनके निधन के पश्चात उनकी पत्नी सावित्री मंडावी जी जो है यहां से आपके विधायक बनी। इंपॉर्टेंट है, ये सभी को याद रखना है। पांच विधानसभा सीट में उपचुनाव हुए हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। यशोदा वर्मा, इनके तो नाम आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि इन्हीं के जीत पर जो है खैरागढ़ को नया जिला बनाए जाने की घोषणा की गई थी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना के अंतर्गत पात्र हितग्राहियों को पांच एकड़ तक के अधिकतम 500 पौधे के रोपण हेतु शासन द्वारा कितने प्रतिशत वित्तीय अनुदान का प्रावधान है? ठीक है, कितने प्रतिशत वित्तीय अनुदान का प्रावधान है? ऑप्शन ए 25 प्रतिशत, ऑप्शन बी 50 प्रतिशत, ऑप्शन सी 75 प्रतिशत, ऑप्शन डी 100 परसेंट, ठीक है, 100 प्रतिशत। देखिए मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना, अभी मैं इसके बारे में ज्यादा डिटेलिंग नहीं करूंगा आप लोगों से, क्योंकि ये जो मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना जो है ये अभी केवल इसकी घोषणा हुई है, ठीक है, अभी जो है केवल इसकी घोषणा हुई है, अभी ये योजना लागू नहीं हुआ है, ठीक है। इसमें वाणिज्यिक, वाणिज्यिक यानी कि कमर्शियल, वाणिज्यिक प्रकार के यहां पर आपके पौधों का रोपण किया जाएगा, जैसे कि साल, सागौन, साजा, बीजा, ठीक है। पांच एकड़ तक की भूमि पर अगर कोई व्यक्ति अधिकतम पांच हजार पौधों का रोपण करता है तो इनके रोपण के लिए प्रदेश सरकार उसे हंड्रेड परसेंट अनुदान देगी, ठीक है, हंड्रेड परसेंट अनुदान देगी। पांच एकड़ से ज्यादा पर पचास परसेंट के अनुदान का प्रावधान है। अभी ज्यादा डिटेलिंग नहीं करेंगे। देखिए अभी प्रदेश सरकार जो है आपके दिसंबर के बाद से प्रदेश सरकार कोई भी नई योजना को लागू करने से बचेगी, ठीक है, कोई भी नई योजना अभी प्रदेश सरकार लागू नहीं करेगी। घोषणा जरूर कर सकती है लेकिन लागू नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि अभी फरवरी और मार्च में आने वाला है आपका बजट, ठीक है। बजट आने के पश्चात ही सरकार जो है, हो सकता है बजट में इसके लिए कोई नया प्रावधान करे, ठीक है, इसके लिए कोई राशि आवंटित करे, कब से लागू किया जाना है यह डिसाइड हो, लेकिन अभी प्रदेश सरकार के द्वारा किसी प्रकार की कोई भी नई योजनाओं को लागू नहीं किया जाएगा जब तक बजट पेश ना हो जाए, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है वन विभाग द्वारा प्रकाशित पुस्तक बैक ऑफ द ब्रिक्स, ठीक है, बैक ऑफ द ब्रिक्स किस वन्य प्राणी पर केंद्रित है? पहले ऑप्शन ए पहाड़ी मैना, ऑप्शन बी टाइगर या बाघ, ऑप्शन सी वन भैंसा, ऑप्शन डी माउस डियर, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, प्रदेश के वन विभाग के द्वारा पुस्तक प्रकाशित पुस्तक back of the bricks, back from the bricks, ठीक है, sorry back from the bricks, ये जो पुस्तक है ये आपके हमारे प्रदेश के राजकीय पशु वन भैंसे के संरक्षण से संबंधित है, ठीक है, प्रदेश के राजकीय पशु सॉरी, वन भैंसे के संरक्षण से संबंधित है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देखिए ये है वो पुस्तक का cover page, back from the brink, जो कि आपके राजकीय पशु वन भैंसे के संरक्षण से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, स्टेशनों के नवीनीकरण एवं आधुनिकीकरण से संबंधित अमृत भारत स्टेशन योजना में प्रदेश के कुल कितने रेलवे स्टेशनों का चयन किया गया है? ठीक है, देखिए ये जो आपका अमृत भारत स्टेशन योजना जो है ये केंद्र सरकार की योजना है, जिसमें पूरे भारत भर के छोटे-छोटे रेलवे स्टेशनों का चयन करके उसका नवीनीकरण और आधुनिकीकरण किया जाएगा। हमारे प्रदेश के दो रेलवे स्टेशनों का चयन हुआ है। ठीक है, हमारे प्रदेश के कितने रेलवे स्टेशनों का चयन हुआ है? दो। एक है आपका बिलासपुर और दूसरा है आपका रायपुर। कौन कौन सा है? एक है आपका बिलासपुर और दूसरा है आपका रायपुर। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। प्रश्न पूछा जाएगा कि केंद्र सरकार की अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत कौन से दो आपके स्टेशनों का चयन हुआ है? दो स्टेशनों का चयन तो हुआ है, उसमें चार पांच ऑप्शन दे देगा, बिलासपुर, रायपुर, रायगढ़, कोरबा, ऐसा ऑप्शन देगा। तो ध्यान दीजिएगा कौन से दो स्टेशन है, बिलासपुर और रायपुर स्टेशन का चयन हुआ है। नेक्स्ट देखिए, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल ईवी पर, ईवी पर तकनीकी शिक्षा कोर्स कराने वाला देश का पहली संस्थान कौन सी है? IIT Bhilai, CSVTU Bhilai, NIT Raipur और मैट्स यूनिवर्सिटी रायपुर। ठीक है, IIT Indian Institute of Technology Bhilai, CSVTU, ठीक है, Chhattisgarh Swami Vivekananda University Bhilai, NIT National Institute of Technology Raipur और आपका मेट्स यूनिवर्सिटी। तो ध्यान दीजिएगा, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल आप सभी को पता है कि आज के डेट में जो है आपके पेट्रोल डीजल को आपको पेट्रोल डीजल के स्थान पर आपके बैटरी वाले, ठीक है, बैटरी वाले इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल का एक नया बाजार आ रहा है। ठीक है, बहुत से आपके कंपनियां जो है अब बैटरी वाले बाइक्स भी आ रहे हैं, बैटरी वाले कार भी आ रहे हैं। ठीक है, एक नई टेक्नोलॉजी के साथ आ रहे हैं। तो इस नवीन तकनीक इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल पर तकनीकी शिक्षा कोर्स कराने वाला जो देश का पहला संस्थान है वो है आपका आईआईटी भिलाई। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। इसके साथ साथ जेम्स एंड ज्वेलरी, ठीक है, जेम्स एंड ज्वेलरी, ज्वेलरी इस पर जो है आपका, इस पर कोर्स कराने वाला जो संस्था है, जो आपका यूनिवर्सिटी है, वो है आपके रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय, रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी। ठीक है, इसका भी नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, 8 नवंबर 2022 को संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा कितने विभूतियों को संगीत नाटक फेलोशिप अवार्ड 2022 के लिए चयनित किया गया है? ठीक है, देखिए संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड जो है ये आपका देखिए संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड, आप इसे जो है पूरे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के तौर पर आप इसे समझ सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, हमारे प्रदेश से जो है आपके तीजन बाई को संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड 2022 के लिए चयनित किया गया है। लेकिन प्रश्न पूछा जा रहा है कि कुल कितने विभूतियों को चयनित किया गया है? Option A 2, option B 5, option C 7 और ऑप्शन डी 10। यहां पे गलती मत कर दीजिएगा 2 लगा करके। क्यों? क्योंकि हमारे प्रदेश के 2 कलाकार जो है उन्हें संगीत नाटक एकेडमी के लिए चयनित किया गया है, लेकिन वो जो आपका एक फेलोशिप अवार्ड है और एक संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड है, दोनों अलग अलग है। यहां पर प्रश्न पूछा गया है कि फेलोशिप अवार्ड 2022 के लिए कितने कलाकारों का चयन हुआ है, तो पूरे भारत भर से 10 कलाकारों का चयन हुआ है। ठीक है, <coughs> पूरे भारत भर से चयनित 10 कलाकारों में से एक है हमारी तीजन बाई। इंपॉर्टेंट है, तीजन बाई का नाम याद रखना है। देखिए तीजन बाई जो है, एक प्रश्न है कि तीजन बाई को पद्मश्री कब मिला? पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण, पद्म विभूषण। ठीक है, अब देखिए तीजन बाई को आपका पद्मश्री से सम्मानित किया गया 1988 में। तीजन बाई को पद्मश्री से सम्मानित किया गया कब? वर्ष 1988 में। पद्म भूषण सम्मानित किया गया आपके 2003 में, जबकि पद्म विभूषण सम्मानित किया गया आपके 2019 में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, तीनों के तीनों याद रखना है। 1988, 2003, 2019। अब देखिए कुछ पुस्तकों में इस 1988 के जगह आपको 1987 लिखा हुआ मिलेगा, और बहुत से स्टूडेंट यही मेरे से क्वेश्चन कर रहे थे कि सर पद्मश्री जो है ये 1987 होना चाहिए कि 1988 होना चाहिए। आप जो है पद्म अवार्ड, पद्म अवार्ड का एक ऑफिशियल Website है जिसमें जाकर के आप category wise, state wise search कर सकते हैं, जिसमें आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप तीजन बाई के ऊपर उसमें शो हो जाएगा। मैंने टेलीग्राम में भी शेयर किया हुआ था, उसमें जो आपके करेक्ट ईयर है वो है 1988। ठीक है, 1988 में पद्मश्री, 2003 में पद्म भूषण और आपका 2019 में उन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। ठीक है, संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड 2022 के लिए चयनित है। टोटल पूरे देश भर में से 10 कलाकारों का चयन हुआ है, जिनमें से एक है ये। ठीक है, तीजन बाई, नाम याद रखना है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है श्री मोक्षदा चंद्राकर, यानी कि जो ममता चंद्राकर है उनका वास्तविक नाम है आपका मोक्षदा चंद्राकर। मोक्षदा चंद्राकर को एक लोक गायिका के रूप में भारतीय रंगमंच में उनके योगदान के लिए किस वर्ष संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार के लिए चुना गया? वर्ष 2018, वर्ष 2019, वर्ष 2020, वर्ष 2021। तो ध्यान दीजिएगा, संगीत नाटक एकेडमी की जो घोषणा है ये हुई जरूर 2022 में है, लेकिन इनका चयन हुआ है आपके वर्ष 2019 के लिए। ठीक है, वर्ष 2019 के संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड के लिए चुनी गई है आपकी मोक्षदा चंद्राकर, यानी कि ममता चंद्राकर।
ममता चंद्राकर जो कि पद्मश्री सम्मान, इन्हें ये भी जो है आपके पद्मश्री से सम्मानित है। वर्ष वर्ष 2016 में, ठीक है, वर्ष 2016 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। वर्तमान में ये खैरागढ़ संगीत विश्वविद्यालय की कुलपति है। खैरागढ़ संगीत विश्वविद्यालय, इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय, एशिया का पहला संगीत विश्वविद्यालय जहां की ये वर्तमान में क्या है, कुलपति है। ममता चंद्राकर, जिनका वास्तविक नाम क्या है, इनका वास्तविक नाम है आपका मोक्षदा चंद्राकर, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। 2019 से पहले 2017 में दीपक तिवारी विराट को, ठीक है, 2017 में दीपक तिवारी विराट, विराट इनका टाइटल था, दीपक तिवारी विराट को जो है आपका संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार सम्मानित किया गया था। 2017 के संगीत नाटक एकेडमी से सम्मानित किया गया था दीपक तिवारी विराट, जो कि चरणदास चोर की भूमिका निभाते थे हबीब तनवीर जी के थिएटर में, ठीक है। इन्हें जो है आपको 2017 में संगीत नाटक एकेडमी, यानी कि 2017 के संगीत नाटक एकेडमी से सम्मानित किया गया था, ठीक है। वैसे ही जो आपके जो मोक्षदा चंद्राकर है, इन्हें 2019 के संगीत नाटक एकेडमी से सम्मानित किया गया है, ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इन्हें पद्मश्री से कब, कब सम्मानित किया गया? पद्मश्री अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया था कब? 2016 में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार 2022 के लिए चयनित कश्यप बंधु। कश्यप बंधु का संबंध किस क्षेत्र से है? तबला वादक, हारमोनियम वादक, वीणा वादक या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। यह है आपके कश्यप बंधु, ठीक है, कश्यप बंधु। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार 2022 के लिए चयनित कश्यप बंधु, कश्यप बंधु जिनका नाम है दिवाकर और प्रभाकर, ठीक है, दो भाई है, बंधु का मतलब भाई, दो भाई है, एक का नाम है आपका दिवाकर और दूसरा का है प्रभाकर, दिवाकर कश्यप और प्रभाकर कश्यप, ठीक है। इन्हें उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार सम्मानित किया गया। ये इनका संबंध किस क्षेत्र से है, ध्यान दीजिएगा, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। ये जो उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार के लिए जो आपके कश्यप बंधुओं का जो चयन हुआ है, ये हिंदुस्तानी वोकल संगीत से संबंधित है। किससे? हिंदुस्तानी, हिंदुस्तानी वोकल संगीत यानी कि शास्त्रीय संगीत से संबंधित है। यह भी खैरागढ़ के निवासी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ मातृत्व मृत्यु दर में आई गिरावट 2016-18 में एक सौ उनसठ प्रति लाख से घट करके वर्ष 2018-20 में कितनी रह गई है। देखिए, आर्थिक सर्वेक्षण के पहले पेज में भी ये डाटा दिया गया है, लेकिन इसका लेटेस्ट डाटा आया है। आर्थिक सर्वेक्षण में आपको यह डाटा पढ़ने के लिए मिलेगा, लेकिन हाल ही में सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का एक नया डाटा पब्लिश हुआ है। डाटा है आपका वर्ष 2018-20, ठीक है, वर्ष 2018-20, आप जो इकोनॉमिक सर्वे का बुक है उसमें 2016-18 का डाटा दिया है, अभी दिसंबर एंड में जो है इसका नया डाटा पब्लिश हुआ है। ठीक है, उन एक सौ उनसठ प्रति लाख से गिर करके कितना हो गया, ध्यान दीजिएगा, एक सौ इक्यावन प्रति लाख, एक सौ बयालीस प्रति लाख, एक सौ सैंतीस प्रति लाख, एक सौ तेरह प्रति लाख। तो ध्यान दीजिएगा छत्तीसगढ़ का जो आपका मातृत्व मृत्यु दर है वो घट करके हो गया है एक सौ सैंतीस प्रति लाख। ठीक है, कितने अंक की गिरावट दर्ज की गई है, तो टोटल 22 अंक की गिरावट दर्ज की गई है, यह भी याद रखना है आपको। ठीक है, टोटल 22 अंक की गिरावट दर्ज की गई है मातृत्व मृत्यु दर में। एक सौ उनसठ से घट करके हो रह गया है कितना, एक सौ सैंतीस, जिसमें 22 अंक की गिरावट दर्ज की गई है। यह भी आपसे कथन आधारित प्रश्न में पूछ सकता है। भारत का जो मातृत्व मृत्यु दर है, भारत का मातृत्व मृत्यु दर 103 था आपके 17-19 में। ठीक है, 17-19 में 103 था, 16-18 में 113 था, यह घट करके हो गया है आपका संतानवे दो हजार अठारह बीस के आंकड़ों में। ठीक है, 2018-20 के आंकड़ों में इसमें भी कितने अंक का गिरावट हुआ है, इसमें 6 अंक का गिरावट हुआ है। इसे भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। मातृत्व मृत्यु दर से क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में, कथन आधारित प्रश्न बन सकता है, या फिर आपका सिंपल ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है कि सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार छत्तीसगढ़ मातृत्व मृत्यु दर कितना अनुमानित है 2018-20 के लिए, तो वो अनुमानित है एक सौ सैंतीस। कितने अंक की गिरावट दर्ज की गई है, 22 अंक की गिरावट दर्ज की गई है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा आयोजित वजन त्योहार 2022 के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार प्रदेश का कुपोषण दर कितना अनुमानित है, 17.76%, बी 19.86%, सी 27.41%, ऑप्शन डी 34.73%। ठीक है, देखिए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, यहां पे ध्यान दीजिएगा, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा वजन त्योहार 2022 के नवीनतम आंकड़े जारी हुए। ठीक है, आपके वजन त्योहार 2022, ध्यान दीजिएगा जो बोल रहा हूं, इस वर्ड पर ध्यान दीजिएगा। ठीक, प्रदेश का वो जो आपका कुपोषण दर है ये रहा आपका 17.76%, 17.76%। पहले था आपका 19.86%, अब घट करके हो गया है आपका 17.76%। टोटल 2.1% की गिरावट दर्ज की गई है। ठीक है, 2.1% की गिरावट दर्ज की गई है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ध्यान दीजिए, प्रदेश सरकार के द्वारा कुपोषण मुक्त छत्तीसगढ़ बनाए जाने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान की शुरुआत कब हुई? 2 अक्टूबर 2019 को। इंपॉर्टेंट है ये ईयर याद, ये ईयर और डेट याद रखना है। मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान की शुरुआत कब हुई थी? ये हुआ था 2 अक्टूबर 2019 को। ठीक है, दूसरा चीज N F H S five दो हजार उन्नीस इक्कीस, यानी कि national family health survey report five 2019-21 के आंकड़ों के अनुसार छत्तीसगढ़ का जो कुपोषण दर है वो 31.3%। अब कई लोग, जब मैंने करंट अफेयर का जब मैगजीन निकाला तो बहुत लोग का ये क्वेश्चन था कि सर कौन सा आंकड़े को सही माने। देखिए, जो आपका national family health survey report है, यानी कि राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सूचकांक का जो रिपोर्ट है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा पब्लिश किया जाता है। वजन त्योहार छत्तीसगढ़ महिला विकास विभाग के द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों में वजन त्योहार का आयोजन करके ये आंकड़े आपके पब्लिश हुए हैं। तो प्रश्न पूछा जाएगा एग्जाम में तो क्लियरली मेंशन किया जाएगा कि वजन 2022 के आंकड़ों के आधार पर या फिर आपका national family health survey report यानी कि राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सूचकांक के आधार पर। तो पूछ क्या रहा है वो ध्यान रखना। अगर वजन त्योहार पूछेगा तो वजन त्योहार में हमारे छत्तीसगढ़ का जो आपका कुपोषण दर है ये निकल के आया 17.76%। पिछले वजन त्योहार में जो ये था 19.86%, 2.1% की गिरावट दर्ज की गई है। ठीक है, वजन त्योहार की शुरुआत हमारे प्रदेश में 2012 से हुआ। 2012 से जो है प्रतिवर्ष वजन त्योहार का आयोजन किया जा रहा है हमारे छत्तीसगढ़ में। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, डेयरी और फिशरीज विभाग 2019-20 के आंकड़ों के अनुसार छत्तीसगढ़ में प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता कितनी है? 221 ग्राम, ऑप्शन बी 137 ग्राम, ऑप्शन सी 143 ग्राम, ऑप्शन डी एक सौ उनसठ ग्राम। ठीक है, प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता कितनी है? तो ध्यान दीजिएगा, हमारे प्रदेश में प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता है आपका एक सौ उनसठ ग्राम। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रख सकते हैं, ये आपके दुग्ध दिवस के अवसर पर यह आंकड़ा पब्लिश हुआ था। ठीक, अगर हम बात करें कि हमारे देश में, हमारे देश में प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता सर्वाधिक किस राज्य का है, तो वो है आपका पंजाब का। पंजाब का अप्रोक्स 1221 ग्राम प्रति व्यक्ति है। ठीक है, हमारे छत्तीसगढ़ में जो है आपके दूध का जो उत्पादन है, छत्तीसगढ़ में दूध का उत्पादन 16.7 लाख टन हुआ है आपके 2019-20 के आंकड़ों के अनुसार। भारत में सर्वाधिक दूध का उत्पादन होता है आपके यूपी में। कहां पर? यूपी में। ठीक है, ये सारे आंकड़े को याद रखिएगा। छत्तीसगढ़ में प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता कितनी है? एक सौ उनसठ ग्राम। ठीक, नेक्स्ट देखिए, तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय साहसिक अवार्ड 2022 से किसे सम्मानित किया गया? Option A Shubham Dhananjay Vanmali, option B Kunwar Bhawani Singh, option C Naina Singh Dhakad, option D उपरोक्त सभी। आप में से बहुत से लोग ये फोटो देखे होंगे और जैसे ये क्वेश्चन आएगा और यहां पर आप गलती करेंगे, क्या गलती करेंगे? सीधा आप सेलेक्ट करेंगे नैना सिंह धाकड़ को। ठीक है, ये गलती मत कीजिएगा। सीधा केवल एक ये वर्ड सुन करके, तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय साहसिक अवार्ड सुन करके नैना सिंह धाकड़ को चुनेंगे, वहीं पर आप क्वेश्चन गलत कर बैठेंगे। इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी। ठीक है, ये जो तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय साहसिक अवार्ड है 2022, ये अलग-अलग कैटेगरी में दिया जाता है। लैंड एडवेंचर यानी कि भूमि पर साहसिक कार्य करने वाले, वाटर एडवेंचर यानी कि पानी में साहसिक, जल में साहसिक कार्य करने वाले, लाइफ टाइम अचीवमेंट अलग-अलग कैटेगरी में प्रदान किया जाता है। जैसे कि आपके जो जो शुभम धनंजय वनमाली है, इन्हें वाटर एडवेंचर के लिए मिला है। ठीक है, वाटर एडवेंचर यानी कि तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय वाटर एडवेंचर अवार्ड किन्हें मिला है? आपकी शुभम धनंजय वनमाली को। कुंवर भवानी सिंह, इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए मिला है, ठीक है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है आपके तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय साहसिक अवार्ड, ठीक है। जबकि नैना सिंह धाकड़ जो है इन्हें लैंड लैंड एडवेंचर अवार्ड मिला है, यानी कि भूमि पर साहसिक कार्य करने के लिए तीनों को अवार्ड मिला है, ठीक है। आपके जो शुभम धनंजय वनमाली है ये महाराष्ट्र से है, कुंवर भवानी सिंह राजस्थान से है, नैना सिंह धाकड़ जो कि हमारे छत्तीसगढ़ से है। अगर प्रश्न पूछा जाएगा कि तेनजिंग नार्गे राष्ट्रीय भूमि साहसिक, भूमि साहसिक, या इसके जगह क्या देगा, इसको हटा देगा, भूमि को हटा देगा, land adventure award, land adventure, ठीक है, लैंड एडवेंचर अवार्ड 2022 से किन्हें सम्मानित किया गया, तब आएगा नैना सिंह धाकड़। लेकिन अगर पूछ रहा है कि राष्ट्रीय साहसिक अवार्ड 2022 से किसे सम्मानित किया गया, तो सभी को सम्मानित किया गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है। जो आपके नैना सिंह धाकड़ है, नैना सिंह धाकड़ के द्वारा सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट, ठीक है, माउंट एवरेस्ट जिसकी ऊंचाई कितनी है 8848, ठीक है, 8848 मीटर ऊंचे माउंट एवरेस्ट, ठीक है, एवरेस्ट को इन्होंने फतेह किया है। इसके लिए जो है इन्हें आपके तेंज नार्गे राष्ट्रीय साहसिक अवार्ड से सम्मानित किया गया, लैंड एडवेंचर अवार्ड से, ठीक। नेक्स्ट देखिए, एक अमेरिकी कीटभक्षी पौधा वीनस फ्लाईट्रैप, जिसका आपका वानस्पतिक नाम है डायनो डायोनिया मसीपुला, प्रदेश के किस जंगल में पाया गया है? ठीक है, ऑप्शन ए इंद्रावती वन क्षेत्र, ऑप्शन बी भोरमदेव वन क्षेत्र, ऑप्शन सी गुरु घासीदास वन क्षेत्र, ऑप्शन डी कांगेर घाटी वन क्षेत्र। ठीक है, देखिए ये है वो पौधा, अगर आप पढ़े होंगे, आप पहले स्कूल में पढ़े होंगे, इसे कहा जाता है घटपर्णी। ये जो इसका खुला हुआ जो मुंह है, इसमें ये कीड़ों को आकर्षित करके इसमें दबा देता है और उसके शरीर के सभी रस को चूस करके वापस इन्हें फेंक देता है। ये जो पौधा है ये अमेरिका में पाया जाता है। हमारे प्रदेश के गुरु घासीदास नेशनल पार्क में ये पौधा मिला है। ये नमी वाले क्षेत्रों में पाया जाता है, स्पेशली वर्षा के, आपके बारिश के समय, वर्षा ऋतु में ये गुरु घासीदास नेशनल पार्क में देखने के लिए मिलता है। विशेष बात क्या है, ये अमेरिका का, अमेरिका में पाया जाने वाला कीट भक्षी पौधा है जो कि हमारे छत्तीसगढ़ में मिलता है। ठीक है, गुरु घासीदास नेशनल पार्क में ये पाया गया है। ज्यादा डिटेलिंग नहीं करूंगा, सारा डिटेलिंग आप जो है ये करंट अफेयर मैगजीन में दिया गया है। ठीक है, मैं ये नहीं बोल रहा कि इसे ले लीजिए, जिनको जरूरत है वो लीजिए, और जो नहीं ले सकते, हमारे पूरा जनवरी से लेकर के दिसंबर तक के हर महीने का करंट अफेयर का वीडियो बना हुआ है, उसमें हर किसी का डिटेलिंग है। अभी वस्तुनिष्ठ प्रश्न में हम ज्यादा डिटेलिंग नहीं कर सकते, ठीक है, बाकी जिनको पढ़ना है वो ये मैगजीन से कवर कर सकते हैं, सारा डिटेलिंग इसमें दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मट परई कला का संबंध किससे है? पहला धातु शिल्पकला, दूसरा भित्ति शिल्पकला, तीसरा मूर्ति कला और चौथा है भित्ति चित्रकला। ठीक है, देखिए जो मटपरई है, मटपरई आपका कागज की लुगदी और मट्टी के साथ उसे जो है उसे आपस में मिला करके उससे आकृति बनाई जाती है मट्टी के ऊपर, मट्टी के ऊपर यानी कि मट्टी के मटके के ऊपर। ठीक है, ये जो है ये आपका भित्ति शिल्प कला का उदाहरण है। ठीक है, भित्ति शिल्प कला का, चित्रकला मत लगाइएगा। ये जो आपका विलुप्त होने के कगार पर है, हमारे प्रदेश की ही एक कला है भित्ति शिल्प कला। देखिए ये कुछ इस प्रकार से दिखता है। ये जो है आपके मटके के ऊपर या मिट्टी के किसी भी एक बेस के ऊपर कागज की लुगदी और आपकी मिट्टी को मिला करके ऐसी आकृति बनाई जाती है जिसे कहा जाता है आपका मटपरई। ठीक है, ये विलुप्त होने के कगार पर है। राज्योत्सव के दौरान इसकी प्रदर्शनी लगाई गई थी। ठीक है, तो मटपरई क्या है? एक भित्ति शिल्पकला है। ठीक है, भित्ति शिल्पकला। नेक्स्ट देखिए, कांगेर घाटी नेशनल पार्क बस्तर में पक्षी सर्वेक्षण 2022 आयोजित किया गया। कब से कब आयोजित किया गया, डेट पूछ सकता है। ऑप्शन ए है आपका 25 से 27 नवंबर 2022, 28 से 30 नवंबर 2022, 25 से 27 दिसंबर 2022, 28 से 30 दिसंबर 2022। ठीक है, देखिए इसमें आप ये आप ये मंथ को याद रखिएगा, 25 से लेकर के 27 नवंबर 2022। देखिए कहने इसमें और बताने के लिए ज्यादा कुछ नहीं है, कहने के लिए जो पक्षी सर्वेक्षण था, लेकिन इसमें पक्षी विशेषज्ञों को बुलाया जाएगा ऐसा कहा गया था, लेकिन इसमें आम नागरिकों को बुला करके केवल उन्हें कांगेर घाटी नेशनल पार्क घुमाया गया। काफी विवादों में भी रहा ये। तो बस याद रखिएगा कि कांगेर घाटी नेशनल पार्क में पक्षी सर्वेक्षण का आयोजन कब से कब तक किया गया, 25 से लेकर 27 नवंबर 2020 तक। नरसिंह गंगा गुफा किस जिले में स्थित है? Option A Jashpur, option B Raigarh, option C Korba, option D Bijapur. देखिए ये जो आपका नरसिंह गंगा गुफा है ये मौजूद है आपके चैतमा कोरबा में। कहां पर? चैतमा, चैतमा कोरबा में मौजूद है। ठीक है, कोरबा, पलमा पहाड़ी, पलमा पहाड़ी में मौजूद है आपका ये नरसिंह गंगा गुफा। ये जो नरसिंह गंगा गुफा है यहां पर माघ पूर्णिमा के दिन, माघ पूर्णिमा के दिन मेले का आयोजन होता है। एक गुफा है जहां पे भगवान नरसिंह की प्रतिमा बनी हुई है, जिसे स्थानीय निवासी मानते हैं कि यहां पर जो है भगवान नरसिंह का वास है। यहीं पे पास में समीप में एक झरना है जिसका नाम है नरसिंह गंगा झरना। ऐसा कहा जाता है कि इस झरने का जो पानी गिरता है वहां पर चावल छिड़क करके खड़े होने पर अगर कोई साफ मन से खड़े होता है तो उसके ऊपर पानी गिरता है उस झरने का, और अगर किसी के मन में अगर किसी प्रकार का पाप होगा तो उसके ऊपर उस झरने का पानी नहीं गिरता, ऐसे ग्रामीण स्तर पर मान्यता है। प्रश्न पूछा जाएगा कि नरसिंह गंगा गुफा या नरसिंह गंगा झरना किस जिले में है, तो कोरबा जिले के चैतमा ग्राम में मौजूद है आपका नरसिंह गंगा झरना और गुफा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सुमेलित कीजिए पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट और आपका स्थान। देखिए पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट और स्थान, ये पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट है क्या? पहली चीज तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट का आपका एक स्कीम है जिसमें हमारे प्रदेश के टोटल पांच स्थानों को जो है इस पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट के लिए चुना गया है। अब ये पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट है क्या? देखिए यहां पर क्या होता है, जो अगर टरबाइन के ब्लेड को, जल विद्युत परियोजना की अगर हम बात करें तो ऊंचाई से जो आपके जल है, जल के स्थितिज ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में परिवर्तित करके, यानी कि ऊंचाई से पानी को टरबाइन के ब्लेड में छोड़ करके टरबाइन के पंखों को घुमाया जाता है, जिससे विद्युत का उत्पादन होता है। ठीक है, तो ये जो आपके पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट है, इसमें क्या होता है कि देखिए जनरली क्या होता है, दिन के समय आपके, यानी कि डे टाइम पे दिन के समय बिजली की आवश्यकता या बिजली की मांग काफी ज्यादा होती है। ठीक है, क्योंकि बहुत से बड़े-बड़े फैक्ट्रीज चलते हैं, ठीक है, प्लांट्स चलते हैं, घरों में भी इसकी आवश्यकता होती है। लेकिन रात के समय जो है आपकी बिजली की मांग कम हो जाती है। तो जब बिजली की मांग कम होगी तब पानी को निचले स्तर पर, निच-, निचले स्तर के पानी को म-, पंप के द्वारा, ठीक है, मोटर चालू करके पंप के द्वारा एकदम कम, एकदम कम कीमत खर्च पर उसे ऊंचाई तक पहुंचाया जाएगा। ठीक है, उसे जो है पंप चालू करके ऊंचाई तक पहुंचाया जाएगा और दिन के समय जब उसकी मांग बढ़ेगी तब उन्हें ऊंचाई से टरबाइन के ब्लेड पर उन्हें गिरा करके विद्युत का उत्पादन किया जाएगा। यानी कि जब बिजली की मांग कम होगी तब कम लागत पर पानी को ऊंचे स्थानों पर पहुंचाया जाएगा और जब मांग बढ़ेगी तब उसी पानी को वापस गिरा करके आपके विद्युत का उत्पादन किया जाएगा। तो टोटल पांच प्रोजेक्ट का आपका चयन हुआ है। देखिए कौन कौन सा है। हसदेव, इसको सुमेलित करना, हसदेव बांगो, कोरबा, सिकासेर, गरियाबंद, डांगरी, जशपुर, कोटपल्ली, आपका बलरामपुर। ठीक है, सुमेलित कीजिए है तो देखिए जो आपका हसदेव बांगो है ये तो कोरबा में ही मौजूद है, हसदेव नदी के ऊपर। सिकासेर ये गरियाबंद में है, डांगरी ये जशपुर में है और आपका कोटपल्ली ये बलरामपुर में है। यानी कि ऑप्शन ए एक दो तीन चार। ठीक, देखिए <clears throat> इसे याद रखिएगा, इससे प्रश्न बन सकता है। Hasdeo Bango pump storage project जो है ये कोरबा में है। ठीक है, सिकासार पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट ये गरियाबंद में है, Dangri pump storage project Jashpur, Raini pump storage project Jashpur और कोटपल्ली पंप स्टोरेज जो है ये आपके बलरामपुर में प्रस्तावित है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अगर क्षमता की बात करें तो सबसे ज्यादा क्षमता जो है ये सिकासार और आपके हसदेव, ये दोनों की क्षमता 1200 और आपके डांगरी का 1400, डांगरी का, डांगरी का 1400 और आपके रैनी पंप का है 2100 और कोटपल्ली का है 1800। तो सबसे ज्यादा किसका है? सबसे ज्यादा क्षमता जो है ये रैनी पंप स्टोरेज का है। टोटल 7700 मेगावाट, टोटल 7700 मेगावाट का जो है आपका प्रोजेक्ट है पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट। ठीक, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है देश का सबसे बड़ा सोलर एनर्जी स्टोरेज प्लांट किस जिले में स्थापित किया जा रहा है? Option A Durg, option B Rajnandgaon, option C Bastar, option D Raigarh. ठीक है, ध्यान दीजिएगा, यहां पर बोला गया है सोलर एनर्जी स्टोरेज, यानी कि जो सोलर पैनल आते हैं, सोलर पैनल को सूर्य की रोशनी में रखेंगे तो उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगा, लेकिन उस इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करके उसे स्टोर किया जाएगा, यानी कि बैटरी में स्टोर किया जाएगा।
तो जो आपका राजनांदगांव का, राजनांदगांव के डोंगरगांव में आपका सोलर एनर्जी स्टोरेज प्लांट स्थापित किया जा रहा है। प्लांट की क्षमता है आपकी 100 मेगावाट, जबकि इसे स्टोर करके रखने वाली बैटरी की क्षमता है 120 मेगावाट। ठीक है, जब भी जो है आपके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगा उसे बैटरी में 120 मेगावाट की बैटरी में उसे स्टोर करके रखा जाएगा और बाकी टाइम पे यानी रात के समय में जो है इसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। ठीक है, छत्तीसगढ़ राज्य जो आपके विद्युत निगम है वो इन बिजली को खरीद करके, देखिए एक्चुअली में जो प्रोजेक्ट है ये आपका solar energy corporation of India का प्रोजेक्ट है। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है, लेकिन इसे स्टेट गवर्नमेंट की जो आपकी कंपनी है छत्तीसगढ़ राज्य विद्युत निगम उसे खरीद करके स्थानीय स्तर पर गांव को बेचेगी। ठीक है, तो प्रश्न पूछा जाएगा देश का सबसे बड़ा, एक लाइन याद रखना, solar solar energy storage storage plant कहां है? एक है सोलर एनर्जी, रेलवे का सोलर एनर्जी प्लांट कहां पे स्थापित है पूछा जाएगा, तो वो है आपके भिलाई में, चरौदा भिलाई में। ये सोलर एनर्जी स्टोरेज है, दोनों अलग अलग है। ठीक है, कंफ्यूज मत होना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा हाल ही में पांच उन्नत फसलों की नई किस्म का लोकार्पण किया गया, उसमें से वर्षा किस किस फसल की किस्म है? ऑप्शन ए धनिया, ऑप्शन बी हल्दी, ऑप्शन सी अलसी, ऑप्शन डी कुसुम। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा जो वर्षा जो है, वर्षा अलसी का एक नवीनतम किस्म है। ठीक है, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा पांच आपके फसलों का लोकार्पण किया गया, लेकिन वो पांच फसलों में से केवल दो फसल का नाम आपको याद रखना है, एक है वर्षा और दूसरा है आपका विद्या। ठीक है, वर्षा अगर पूछा जाए तो वर्षा अलसी का नाम है, विद्या पूछा जाए तो विद्या गेहूं का नाम है। बाकी तो आपके स्थानीय स्तर के नाम है, जैसे रायगढ़ी धनिया, रायगढ़ी हल्दी, ठीक है, ऐसे टाइप के नाम है। तो विद्या जो है ये गेहूं की नवीनतम किस्म है और अलसी की जो नवीनतम किस्म है वो है आपकी वर्षा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, यादव समुदाय के द्वारा मनाया जाने वाला गोपाष्टमी पर्व किस तिथि को मनाया जाता है, यानी किस माह में मनाया जाता है? Option A Aghan, option B Paush, option C Kartik, option D आपके माघ महीने में। देखिए जो आपकी गोपाष्टमी पर्व है, इसका अगर हम एक स्टोरी अगर मैं आपको बताऊं तो जैसे कि भगवान श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण का आप देखे होंगे कई जगह उनकी फोटो है जिसमें उन, वो छोटी सी उंगली में गोवर्धन पर्वत को उठाए हुए है। ठीक है, तो ये कुछ कहानी उसी से रिलेटेड है कि जब आपके जो मथुरावासी, मथुरा वृंदावनवासी जो आपके वहां के जो लोग थे वो इंद्रदेव की पूजा करते थे। पहले के समय में इंद्रदेव को सबसे बड़ा देवता माना जाता था क्योंकि उन्हीं की वर्षा से फसल उगती थी। भगवान श्री कृष्ण के कहने पे जो मथुरावासी है उन्होंने आपके इंद्रदेव को छोड़ करके गोवर्धन जो पर्वत है उसकी पूजा करनी शुरू करी, क्योंकि मथुरावासी पूरी की पूरी जो डिपेंडेंसी थी वो थी आपके गोवर्धन पर्वत के ऊपर, क्योंकि वहीं पे वो खेती किया करते थे, वहीं से वो वहीं पे जो है उनके पशु जाकर के चारा चरते थे, यानी कि उनका जो मुख्य जो उनकी आजीविका का साधन था वो था आपके गोवर्धन पर्वत। भगवान श्री कृष्ण के कहने पे मथुरावासी जो है वो आ, गोवर्धन पर्वत की पूजा करने लगे इंद्रदेव को छोड़ करके, जिससे इंद्रदेव क्रोधित हुए और उन्होंने लगातार सात दिनों तक वर्षा किया। मथुरावासी, वृंदावनवासी लोगों को बचाने के लिए भगवान श्री कृष्ण के द्वारा अपनी छोटी उंगली के ऊपर गोवर्धन पर्वत को उठा लिया उठा लिया गया और उसके नीचे आकर के सभी के सभी गाँव वाले उसकी शरण में आ गए। आठवें दिन इंद्रदेव जो है माफी मांगने के लिए भगवान श्री कृष्ण के पास पहुँचे। तो ये था आपका आठवां दिन, नाम से स्पष्ट है आपके गोपाष्टमी, ठीक है, अष्टी, यानी कि ये जो है आपके दीपावली के आठवें दिन मनाया जाता है। कार्तिक अमावस्या को दीपावली मनाते हैं उसके आठवें दिन, यानी कि कार्तिक शुक्ल पक्ष, ठीक है, कार्तिक शुक्ल पक्ष अष्टमी को मनाया जाता है आपका गोपाष्ठी पर्व। किसके द्वारा मनाया जाता है? यादव समुदाय के द्वारा मनाया जाने वाला पर्व है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, <clears throat> निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, प्रदेश का सबसे बड़ा राउत नाचा महोत्सव का आयोजन बिलासपुर में किया जाता है। ऑप्शन बी, हाल ही में 2022 में इसका 45वां संस्करण आयोजित हुआ। ऑप्शन सी, राउत नाचा महोत्सव की शुरुआत वर्ष 1972 से हुई। ऑप्शन डी, इस साल राउत नाचा महोत्सव प्रतियोगिता सिमगा टीम जो है प्रथम स्थान पर रही। अब इसमें से पूछा गया है कि कौन सा उत्तर सही नहीं है। देखिए ध्यान दीजिएगा, जब कभी भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो उसमें हमेशा देखना, कई बार क्या होता है सही शब्द सुन करके सही उत्तर जो है चुनना शुरू कर देते हैं, लेकिन क्या बोला गया सही नहीं है, यानी कि असत्य कथन बोल रहा है। देखिए इसमें अगर आप ध्यान देंगे तो पहला कथन सही है कि प्रदेश के सबसे बड़े राउत नाचा महोत्सव का आयोजन बिलासपुर में होता है, ठीक है। 2022 में इसका 45वां संस्करण आयोजित हुआ, यह भी सही है। राउत नाचा महोत्सव की जो शुरुआत है ये वर्ष 1972 से हुई, ये गलत है। वर्ष 1978 से राउत नाचा महोत्सव की शुरुआत हुई है। इस साल राउत नाचा महोत्सव की जो प्रतियोगिता है उसमें सिमगा टीम जीती, ये गलत है। इसमें ये जीती है आपका परसदा, परसदा टीम जो है प्रथम स्थान पर रही, यानी कि इसमें ऑप्शन डी और ऑप्शन सी दोनों गलत है, ठीक है। तो इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है डांड पानी वृहद जल परियोजना किस नदी पर प्रस्तावित है? ऑप्शन ए कन्हार नदी, ऑप्शन बी रिहंद नदी, ऑप्शन सी ईब नदी, ऑप्शन डी केलो नदी। ये जो है आपकी राज्योत्सव में एक प्रदर्शनी बनाई गई थी और उसका डिटेल बताया गया था। डांड पानी न्यूज में भी काफी हाईलाइट में रहा। ये प्रस्तावित है अभी किस नदी पे प्रस्तावित है? ये प्रस्तावित है आपके ईब नदी के ऊपर। ईब नदी के ऊपर कुनकुरी ब्लॉक में, ठीक है, कुनकुरी, कुनकुरी ब्लॉक जशपुर में, जशपुर में यह आपका डांड पानी परियोजना प्रस्तावित है। एक वृहद जल परियोजना है, इससे क्वेश्चन पूछ सकता है, काफी हाईलाइट में था, न्यूज में भी था, ठीक है। देखिए जो आपके डांड पानी वृहद जल परियोजना है ये ईब नदी के ऊपर प्रस्तावित है, जशपुर कुनकुरी में है। इसमें जो बाँध बनाया जा रहा है उसकी लंबाई 1800 मीटर है, जबकि इसकी ऊंचाई पैंतीस दशमलव एक सात एक मीटर है। इसका जल भराव क्षेत्र आपका चार सौ छिहत्तर हेक्टेयर और इसमें जो है आपके पांच मेगावाट विद्युत उत्पादन भी इसके अंतर्गत प्रस्तावित है, ठीक है, ये आप याद रखना है। नेक्स्ट देखिए चर्चित पुस्तकें। अब ये जो है आपके चर्चित पुस्तकें, इससे क्वेश्चन बनाने से अच्छा आप इसमें राइटर्स के नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है। एक एक करके थोड़ा सा देख लेते हैं। चंदन अस मोर गांव के माटी, जो कि छत्तीसगढ़ में बहत्तर प्रकार के गीतों का संग्रह है, इसके लेखक कौन है? चंपेश्वर गोस्वामी। माटी के मितान पुस्तक, इसके लेखक कौन है? आपके महेंद्र कोचर और विजय चोपड़ा। महात्मा गांधी के 21 प्रेरक प्रसंग, इसके लेखक है डॉक्टर सुनील जोशी। अगली पुस्तक पृथक छत्तीसगढ़ आंदोलन के दुर्धर्ष नायक रामाधर कश्यप, इसके लेखक है श्री डीडी महंत। आनी बानी के छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ की बानगी, इसके लेखक है आपके अरविंद मिश्र। इसको याद रखिएगा, इससे क्वेश्चन बन सकता है। आनी बानी के छत्तीसगढ़ पुस्तक के लेखक कौन है? गुरतुर भाखा महेतर्रु, मेहतर्रु मधुकर। वाल्मीकि रामायण डॉक्टर सुरेश कुमार शर्मा। बंगस्य छंद अंजोर, इसके सुखदेव सिंह अहिलेश्वर। गांव ला सिरजाबो, इसको भी, ये पुस्तक को भी याद रखिएगा, सुमन लाल ध्रुव, ठीक है। अमरैया हे मन भावन राजेंद्र प्रसाद सिन्हा। कुटिस बंदरा जझरग जझरग कमलेश प्रसाद शर्मा बाबू। आईने छत्तीसगढ़ श्री शंकर पांडे। बिरसा मुंडा जनजाति नायक प्रोफेसर आलोक चक्रवाल। बड़ सुग्गर बोरे बासी डॉक्टर सुधीर शर्मा। छत्तीसगढ़ के बासी डॉक्टर दशरथ लाल निषाद। छुई खदान रियासत का इतिहास डॉक्टर शैलेंद्र सिंह। आनी बानी छत्तीसगढ़, शायद ये रिपीट हुआ है, ठीक है। छह कौरी छह अगर तरिया औ बूढ़ा नरवा, ये आया हुआ क्वेश्चन है, गोविंद पटेल, ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। चंदैनी गोंदा एक सांस्कृतिक यात्रा डॉक्टर सुरेश देशमुख। उसके अलावा ईशादी नौ उपनिषद, छत्तीसगढ़ी में जो है आपके उपनिषदों का अनुवाद है डॉक्टर सॉरी श्रीमती गीता शर्मा। नेवता, नेवता जो है ये छत्तीसगढ़ी लोकगीतों का संग्रह है, स्वर्गीय सरजेश सरजे राव सिंधे। लाल श्याम शाह एक आदिवासी कहानी, ये संदीप ठाकुर की है, ठीक है, इनको याद रखना है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग के द्वारा प्रकाशित होने वाली कुछ पत्रिका, जनमन पत्रिका जिससे आप सभी परिचित है। इसके बाद हमारे राम हमारे बापू, सबल पहल, आवश्यकता, बोध घाट, महत्ता, इंद्रावती, लोकवाणी, ये सभी की सभी जो पत्रिका है ये छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग के द्वारा प्रकाशित किया जा रहा है। एक साल का प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी एक पत्रिका का प्रकाशन छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग के द्वारा नहीं किया जाता, तो ये सभी पत्रिकाओं के नाम याद रखिएगा। इसके अलावा और कोई भी ऑप्शन होगा वो आपका आंसर होगा, ठीक है। इसके अलावा एक नया पत्रिका है जिसका नाम है अरई तुतारी, ये मासिक पत्रिका है, ठीक है, मासिक पत्रिका है जिसे मुख्यमंत्री को बताया गया अरई तुतारी छत्तीसगढ़ी भाषा की पहली मासिक पत्रिका है, ठीक है। इसको पढ़ लीजिएगा, उतना मैं डिटेल अभी कवर नहीं करूंगा, ज्यादा थ्योरी पे अभी फोकस नहीं करना है। तो ये सारे के सारे पुस्तक और पत्रिका को थोड़ा सा कवर अप कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
ऑप्शन ए, राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन 1 से 6 नवंबर 2022 तक साइंस कॉलेज मैदान रायपुर में हुआ, ठीक है। ऑप्शन बी, इसमें भारत के विभिन्न राज्यों के कलाकारों के साथ साथ 10 देशों के विदेशी कलाकार शामिल हुए। ऑप्शन सी, फसल कटाई श्रेणी के नृत्य फसल कटाई श्रेणी के नृत्य में उड़ीसा का ढेसना नृत्य प्रथम स्थान पर रहा। ऑप्शन डी, विवाह संस्कार श्रेणी में सिक्किम का तमांग सेलो नृत्य प्रथम स्थान पर रहा। सही उत्तर चुनिए, अ और स, ब और स, अ ब और स, ब स और द। देखिए, जो राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव है उसका आयोजन साइंस कॉलेज मैदान रायपुर में जरूर हुआ, लेकिन ध्यान दीजिएगा इसका जो आयोजन है ये 1 से लेकर के 3 नवंबर तक हुआ। 1 से लेकर के 6 नवंबर तक राज्योत्सव का आयोजन हुआ, लेकिन राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन केवल 3 दिन हुआ था, ठीक है। तो ये पहला ऑप्शन गलत होगा। दूसरा, इसमें जो है भारतीय कलाकारों के साथ साथ 10 देशों के कलाकार शामिल हुए, ये सही है। ऑप्शन सी, फसल कटाई श्रेणी में उड़ीसा का ढेसना नृत्य प्रथम स्थान पर रहा, यह गलत है, क्योंकि छत्तीसगढ़ जो है इसे प्रथम स्थान पर रहा, छत्तीसगढ़ का कर्मा नृत्य, ठीक है, छत्तीसगढ़ का कर्मा नृत्य। चौथा, विवाह संस्कार श्रेणी में सिक्किम का तमांग सेलो नृत्य प्रथम स्थान पर रहा, यह सही है। तो ऑप्शन ब और द सही है, ठीक है, ऑप्शन जो है आपका ब और द सही है, अ और स गलत है, ठीक है। तो ये इसे कवर कीजिएगा। देखिए, राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव, राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन जो है 1 से लेकर 3 नवंबर तक हुआ, जिसमें प्रथम पुरस्कार है 5 लाख, द्वितीय में 3 लाख, तृतीय में 2 लाख में आपके पुरस्कार से सम्मानित किया गया। प्रथम में रहा छत्तीसगढ़ का कर्मा नृत्य फसल कटाई श्रेणी में, दूसरे में रहा उड़ीसा का ढेसना नृत्य, तृतीय में रहा आपके हिमाचल प्रदेश का गद्दी नृत्य। जबकि विवाह संस्कार श्रेणी में सिक्किम का तमांग सेलो, उड़ीसा का आपका घुड़सा नृत्य और झारखंड का दमरस नृत्य तृतीय स्थान पर रहा। टोटल 10 देश के कलाकार शामिल हुए, Togo, Mozambique, Serbia, Indonesia, Maldives, Mongolia, New Zealand, Russia, Rwanda और इजिप्ट, ये देश के कलाकार इसमें शामिल हुए। नेक्स्ट देखिए, नीलगाय प्रजनन केंद्र कहां स्थित है? Option A Ramanujganj, option B Bastar, option C Dhamtari, option D Gariaband. देखिए, पहले के करंट अफेयर में हम हमने पहले पढ़ा है कि नीलगाय और चित्तल पार्क ये कहां पर स्थित है? रामानुजगंज में। लेकिन यहां बोला जा रहा है नीलगाय प्रजनन केंद्र। क्या बोला जा रहा है? नीलगाय प्रजनन केंद्र। ये मौजूद है आपके बस्तर के कांगेर घाटी नेशनल पार्क में। कहां पर मौजूद है? कांगेर घाटी नेशनल पार्क में ये मौजूद है, ठीक है। अगर बोला जाएगा कि नीलगाय पार्क कहां पर है, तब उसका ऑप्शन आएगा रामानुजगंज, ठीक है। रामानुजगंज में जो है आपके नीलगाय पार्क मौजूद है। लेकिन यहां बोला जा रहा है प्रजनन केंद्र, तो प्रजनन केंद्र कहां पर मौजूद है? यह मौजूद है आपके बस्तर के कांगेर घाटी नेशनल पार्क में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, किरण अग्रवाल का संबंध किस खेल से है? Option A badminton, option B शतरंज, option C volleyball, option D tennis. यह है किरण अग्रवाल। किरण अग्रवाल जी का संबंध है आपके शतरंज से। अभी हाल ही में हुए कॉमनवेल्थ आपके चेस गेम यानी कि शतरंज जो आपकी चैंपियनशिप जिसका आयोजन हुआ श्रीलंका में, उसके भारतीय टीम की कोच नियुक्त हुई थी आपके किरण अग्रवाल जी, ठीक है। तो किरण अग्रवाल का नाम याद रखिएगा, ये भारतीय टीम की कोच नियुक्त हुई थी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट अब इसे बताने के लिए ज्यादा कुछ नहीं है, यह है आपका लक्ष्मण झूला। इसको एक साथ बता देता हूं, हमारे प्रदेश में टोटल चार लक्ष्मण झूले हैं। चार लक्ष्मण झूले। पहला जो है आपके महादेव घाट रायपुर में स्थित है, दूसरा राजिम में, राजिम गरियाबंद में है, तीसरा दुर्ग के पाटन ब्लॉक के ठकुराइन टोला में है और चौथा जो है ये मरमरा तट दुर्ग में है। महादेव घाट खारून नदी के ऊपर एक लक्ष्मण झूला निर्मित है, राजिम में त्रिवेणी संगम पर आपके एक लक्ष्मण झूला निर्मित है, खारून नदी में दुर्ग के पाटन ब्लॉक के ठकुराइन टोला में एक लक्ष्मण झूला निर्मित है और शिवनाथ नदी पर जो है मरमरा तट में चौथा लक्ष्मण झूला बन रहा है। ठीक है, तो हमारे प्रदेश में टोटल चार लक्ष्मण झूले हैं। प्रदेश का पहला लक्ष्मण झूला कौन सा है पूछा जाए तो प्रदेश का पहला लक्ष्मण झूला है आपका महादेव घाट रायपुर का। प्रदेश का सबसे बड़ा लक्ष्मण झूला कौन सा है पूछा जाए तो प्रदेश का सबसे बड़ा लक्ष्मण झूला है आपके राजिम के गरियाबंद का। ठीक है, ये दो फैक्ट आपको याद रखने हैं। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, हाल ही में प्रदेश के किस स्थान पर 2400 साल पुराने जनपदकालीन सिक्के एवं मुद्राएं और जलदुर्ग के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? Option A Jamrao Gram Durg, option B Tarri Ghat Durg, option C Damru Baloda Bazar, option D Rewa Gram Arang. ठीक है, अगर हम देखें ये सभी के सभी जो आपके चारों ऑप्शन है, ये सभी के सभी चारों ऑप्शन आपके प्रमुख पुरातात्विक स्थल है। यहां पे आज की भी डेट में खुदाई के दौरान कुछ ना कुछ आर्कियोलॉजिकल एविडेंस यानी कि पुरातात्विक साक्ष्य हमें प्राप्त हो रहे हैं। यहां पर बात हो रही है आपके जनपदकालीन सिक्के जो कि 2400 साल पुराने हैं। ध्यान दीजिएगा, आपके रीवा ग्राम आरंग में अभी हाल ही में 2400 साल पुराने जनपदकालीन सिक्के प्राप्त हुए। जनपद काल यानी कि काशी महाजनपद, ठीक है, काशी महाजनपद, मगध महाजनपद के सिक्के प्राप्त हुए हैं। यहां से जो है आपके कुषाणकालीन मुद्राएं, इसके अलावा छत्तीसगढ़ के जो स्थानीय शासक है शरभपुरीय वंश के जो है यहाँ पे सिक्के और मुद्राएं प्राप्त हुए हैं। साथ ही साथ जो आपके जो कौटिल्य है, कौटिल्य की जो आपके जो अर्थशास्त्र है उसमें जिस प्रकार की जलदुर्ग का यानी कि किले का वर्णन किया गया था, वैसे किले इस आपके रीवा ग्राम आरंग में थे, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। ठीक है, उससे कुछ साक्ष्य प्राप्त हुए, जलदुर्ग के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। हाल ही में प्रदेश के किस स्थान पर 2400 साल पुराने जनपदकालीन सिक्के एवं मुद्राएं प्राप्त हुए हैं, तो रीवा ग्राम आरंग में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ये आपके कुछ सिक्के प्राप्त हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, सेट्स ऑफ द पास्ट पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Arun Shourie, option B Harihar Jha, option C Allama Iqbal और ऑप्शन डी रंगनाथा रामकृष्णा। ठीक है, देखिए ये शेड्स ऑफ द पास्ट नाम से स्पष्ट है, पास्ट यानी कि पहले का भूतकाल, शेड्स देखिए ये जो पुस्तक है ये गुरु घासीदास नेशनल पार्क में मिले शैल चित्रों से संबंधित है। गुरु घासीदास नेशनल पार्क के जनकपुर परिक्षेत्र के अंतर्गत शुरू में जो है टोटल 18 साइट्स प्राप्त हुए थे। हाल ही में यहां पे जो है छह और साइट्स प्राप्त हुए हैं जहां पर शैल चित्र मौजूद है। भारी मात्रा में यहां पे शैल चित्र प्राप्त हुए हैं। तो इस शैल चित्र में क्या दर्शाया गया है, क्या अंकन है, उसे लेकर के जो गुरु घासीदास नेशनल पार्क के जो आपके संचालक है, जो वहां के जो आपके देखरेख करते हैं, उनका नाम है आपका रंगानाथा रामकृष्णा। उनके द्वारा उन 24 साइट्स के ऊपर एक पुस्तक लिखी गई है जिसका नाम है आपका सेट्स ऑफ द पास्ट. ठीक है, देखिए ये सेट्स ऑफ द पास्ट पुस्तक है, ये गुरु घासीदास नेशनल पार्क के जनकपुर परिक्षेत्र के अंतर्गत तीन से लेकर के पांच हजार वर्ष पुराने यहां पे टोटल आपके 24 साइट्स प्राप्त हुए हैं। छह महीने पहले यहां पे जो है अठारह साइट्स थे, अभी छह और साइट्स प्राप्त हुए हैं। इन साइट्स में जो है आपके शिकार के औजार और जानवरों को बड़े पत्थर में रख करके काटने के साक्ष्य प्राप्त हुए। कुछ इस तरीके के पत्थर है जहां पे जानवरों के सिर को रख करके काटने के साक्ष्य है। यहां पर जो है आपके कुछ इस प्रकार से शैलचित्र प्राप्त हुए हैं। ठीक है, तो इन सभी शैल चित्रों को लेकर के सेट्स ऑफ द पास्ट नामक पुस्तक लिखा गया है आपके रंगानाथा रामकृष्ण के द्वारा। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। छत्तीसगढ़ का पहला हमर क्लिनिक किस जिले में शुरू हुआ? देखिए ये है हमर क्लिनिक, एक था आपका हमर लैब जो कि आपके जनवरी से जून वाले टॉपिक में आप पढ़ेंगे। हमर क्लिनिक जो आपके जो शासकीय चिकित्सालय है, जो आपके गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, वहां पर आपके बढ़ते दबाव को देखते हुए प्रदेश सरकार के द्वारा एक नई पहल शुरू की गई है जिसका नाम है हमर क्लिनिक। क्या होता है कि जो आपके जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है उसमें बड़ी बीमारियों के साथ साथ छोटे मोटे बीमारियों का सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, इसका भी इलाज होता है, जिसके कारण जो है उस गवर्नमेंट हॉस्पिटल के ऊपर लोड ज्यादा बढ़ता है क्योंकि वहां पे लिमिटेड डॉक्टर है और लोड ज्यादा। तो इसके लिए प्रदेश सरकार के द्वारा जो है हमर क्लिनिक की शुरुआत की गई है, जिसमें जो छोटे मोटे जो आपके बुखार है, सर्दी है, खांसी है, उसके इलाज के लिए आपके हमर क्लिनिक का कॉन्सेप्ट लाया गया है। प्रदेश का जो आपका पहला हमर क्लिनिक किस जिले में खोला गया है, ध्यान दीजिएगा, option A Raipur, option B आपका Surguja, option C Bilaspur, option D Korba. ध्यान दीजिएगा इसका आंसर होगा आपका सरगुजा। ठीक है, सरगुजा, सरगुजा जिले के अंबिकापुर, ठीक है, सरगुजा जिले के अंबिकापुर के गोधनपुर, गोधनपुर में जो है आपका पहला हमर क्लिनिक खोला गया है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, हर किसी का आंसर रायपुर मत मार दीजिएगा। ठीक है, सात अक्टूबर 2022 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा प्रदेश के किस जिले में देश का सबसे बड़ा मिलेट प्रसंस्करण उद्योग स्थापित किया गया है? इंपॉर्टेंट है, नेशनल लेवल के करंट अफेयर में भी ये टॉपिक काफी हाईलाइट में था। देखिए प्रदेश का सबसे बड़ा मिलेट प्रसंस्करण, मिलेट का मतलब होता है आपके मोटे अनाज, ठीक है, आ, मोटे अनाज, मिलेट, प्रदेश का सबसे बड़ा मिलेट प्रसंस्करण उद्योग स्थापित किया गया। Option A Bastar, option B Balrampur, option C Kondagaon, option D Kanker. अगर आप देखेंगे तो ये जो चारों के चारों जिले हैं यहाँ, ये जो है आपके मोटे अनाज के लिए काफी फेमस है। तो देखिए ये जो आपका कांकेर जिले के, कांकेर जिले के नथिया नवा गांव, ठीक है, कांकेर जिले के नथिया नवा गांव में प्रदेश का सबसे बड़ा मिलेट प्रसंस्करण केंद्र खोला गया है। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है। ठीक है, देखिए प्रदेश का नहीं, देश का सबसे बड़ा, देश का सबसे बड़ा मिलेट प्रसंस्करण केंद्र नथिया नवागांव कांकेर में 7 अक्टूबर 2022 को इसका लोकार्पण मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा किया गया, जहां पे मुख्य रूप से कोदो, कुटकी और रागी, ठीक है, ये सभी के सभी मोटे अनाज है। कोदो, कुटकी, रागी की जो मिलेट्स है इसका उपयोग किया जाएगा इस प्रसंस्करण केंद्र में। प्रसंस्करण केंद्र का मतलब होता है प्रोसेसिंग यूनिट। यहां पे कोदो, कुटकी, रागी को प्रोसेस करके उसके अलग अलग प्रोडक्ट बनाए जाएंगे, ठीक है। देखिए ये जो है देश की सबसे बड़ी, सबसे ज्यादा क्षमता वाली इकाई है, जिसका वार्षिक उत्पादन 10 से लेकर बारह हजार टन है। प्रतिदिन चौंतीस से लेकर के चालीस टन कोदो, कुटकी, रागी की आवश्यकता होगी, ठीक है। देखिए यहां पर जो है इस प्रसंस्करण इकाई में सात प्रकार के मशीनों के द्वारा कोदो, कुटकी, रागी को प्रसंस्कृत कर कोदो, कुटकी, रागी से चावल तथा इनका दलिया, सूजी, आटा सेवई, pasta, soup, mix, biscuit, cookie, Laddu इत्यादि सामान बनाए जाएंगे, ठीक है। अगर हम दक्षिण दक्षिण छत्तीसगढ़ की बात करें, यानी कि बस्तर संभाग में, बस्तर संभाग में दो और प्रोसेसिंग यूनिट काफी फेमस है। एक है आपका काजू प्रोसेसिंग यूनिट जो कि बकावंड बस्तर में है, और दूसरा है आपका इमली इमली प्रोसेसिंग यूनिट जो कि बस्तर के ही लोहांडीगुड़ा के धुर्रा गांव में है, ठीक है। तो इमली प्रसंस्करण केंद्र बस्तर में, उसके अलावा आपका काजू प्रसंस्करण केंद्र वो भी बस्तर में, और मिलेट प्रसंस्करण केंद्र वो कांकेर के नथिया नवा गांव में, ठीक है। इतना याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश सरकार द्वारा खरीफ विपणन वर्ष 2022-23 में धान की खरीदी के लिए कुल कितने खरीदी केंद्र स्थापित किए गए हैं, ठीक है। यहां पे बात हो रही है खरीदी केंद्र यानी कि उपार्जन केंद्र। ऑप्शन ए इक्कीस सौ संतानवे, ऑप्शन बी बाईस सौ पैंतीस, ऑप्शन सी तेईस सौ उन्यासी और ऑप्शन डी चौबीस सौ संतानवे, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, प्रदेश सरकार के द्वारा विपणन वर्ष 2022-23 में धान की खरीदी के लिए टोटल चौबीस सौ संतानवे उपार्जन केंद्र यानी कि खरीदी केंद्र स्थापित किए गए हैं। देखिए अगर हम एमएसपी की बात करें, केंद्र सरकार के द्वारा जो निर्धारित एमएसपी है वो सामान्य धान के लिए, सामान्य धान के लिए 2040 और आपके ग्रेड ए धान के लिए 2060 निर्धारित किया गया है। यानी कि जो केंद्र सरकार जो है ये सामान्य धान को 2040 रुपए और ग्रेड ए धान को 2060 रुपए के दर से खरीदेगी। प्रदेश सरकार ने घोषणा किया है, अभी केवल घोषणा किया गया है, प्रदेश सरकार के द्वारा घोषणा किया गया है कि 2640 रुपए की प्रति क्विंटल की दर से प्रदेश सरकार छत्तीसगढ़ के किसानों से धान की खरीदी करेगी, ठीक है। हमारे प्रदेश में जो धान की खरीदी है वो आपके एक, एक नवंबर 2022 से लेकर के आपके इकतीस जनवरी, 31 जनवरी 2022 तक धान की खरीदी की जाएगी, ठीक है। प्रदेश सरकार का लक्ष्य है कि इस साल जो है आपके total, total 110 lakh metric ton, 110 lakh metric ton धान की खरीदी किए जाने का लक्ष्य है। 16 जनवरी 2022 तक की स्थिति में प्रदेश सरकार ने 100 लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी कर ली है, ठीक है। अभी जो है 16 दिसंबर तक प्रदेश सरकार ने 100 लाख मीट्रिक टन धान खरीद लिया है, अपने लक्ष्य के एकदम करीब है। इकतीस जनवरी, 31 जनवरी 2022 तक जो है इस, सॉरी 31 जनवरी 2023, 2022 बोल रहा हूं, 31 जनवरी 2023 तक इसके फाइनल डाटा आएंगे।
16 जनवरी 2023 तक की स्थिति में 100 लाख मैट्रिक टन धान की खरीदी हो चुकी है। प्रति किसान जो है 15 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से धान खरीदी की जा रही है। इसके अलावा मक्का की भी खरीदी की जा रही है। मक्का की खरीदी आपके उन्नीस सौ बासठ रुपए प्रति क्विंटल की दर से किया जा रहा है और साथ ही साथ जो है वो उसकी खरीदी 1 नवंबर 2022 से लेकर के आपके 28 फरवरी 2023 तक इसकी खरीदी की जाएगी। ठीक है, ये 2023 है। मैं पूरा डिटेल में यहाँ पे थ्योरी नहीं लिख रहा हूं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो आपको बता रहा हूं। ठीक है, प्रदेश सरकार के द्वारा इसका एक ऐप भी लॉन्च किया गया है, टोकन, टोकन तुहर हाथ, तुहर हाथ, यानी कि अब धान उपार्जन केंद्रों में जाकर के लाइन लग करके टोकन लेने की आवश्यकता नहीं है। Mobile App डाउनलोड करके इसमें अपना खसरा नंबर, खेत का जो आपकी ऋण पुस्तिका उसे अपलोड करके यहां से भी ऑनलाइन टोकन लिया जा सकता है। तो ये सारा कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है छत्तीसगढ़ में धान खरीदे से रिलेटेड। ठीक है, पिछले साल जो है आपके अंठानवे लाख मैट्रिक टन के आसपास धान की खरीदी हुई थी। इस साल 110 लाख मैट्रिक टन धान खरीदी का लक्ष्य टारगेट रखा गया है। 100 मैट्रिक टन धान की खरीदी 16 जनवरी 2023 तक की स्थिति में किया जा चुका है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है धमतरी में प्रतिवर्ष किस माह मां अंगार मोती मेले का आयोजन होता है? आषाढ़ माह, कार्तिक माह, पौष माह, माघ माह। ठीक है, मां अंगार मोती मेला, मां अंगार मोती जो माता है इनका मेला आपके धमतरी जिले में भरता है। धमतरी जिले में जो आपके सुहागिन संतानहीन माताएं जो है इस मेले के दौरान जमीन पर लेटती है। बैगा जो जिनके ऊपर ऐसा कहा जाता है कि इनके ऊपर माता जो है उनके ऊपर आती है, तो बैगा जो है इन महिलाओं के ऊपर से होते हुए चलते हुए आगे बढ़ते हैं। मां अंगार मोती जो कि गंगरेल क्षेत्र के आसपास के बावन गांवों की इष्ट देवी है। मां अंगार मोती जो है ये ऋषि अंगिरा की पुत्री और माता विंध्यवासिनी की बहन है। ठीक है, मां अंगार मोती जो है ये इनका जो मूल जो मंदिर था वो था आपके चवर गांव में। चवर गांव जो कि गंगरेल डैम के अंदर डूब चुका है। गंगरेल डैम के जल भराव क्षेत्र के अंतर्गत आने के कारण पूरे के पूरे गांव को शिफ्ट किया गया, जिसके कारण मंदिर को भी शिफ्ट किया गया। ये जो आपके मां अंगार मोती का जो मंदिर है ये दो स्थान पर है, एक रुद्री रोड सीताकुंड में और दूसरा जो इनका मंदिर है ये मौजूद है आपके गंगरेल के गांव के समीप में। एक्चुअली में ऐसा कहा जाता है कि चोरों के द्वारा इस माता की प्रतिमा को चुराने का प्रयास किया गया, जिसके कारण माता का जो पैर है वो रह गया आपके गंगरेल में एक पेड़ के नीचे और जो उनका धड़ है वो चले गया आपके रुद्री रोड सीता कुंड में। देखिए मैं पूरा का पूरा डिटेल नहीं बता रहा हूं, थ्योरी क्लास नहीं है, इस पुस्तक को ले सकते हैं, इस पुस्तक में सारा डिटेलिंग है। ठीक है, ज्यादा पूरा थ्योरी बताने से कोई मतलब नहीं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो आपके मां अंगार मोती का जो मेला है ये आयोजित होता है आपके कार्तिक महीने में। कार्तिक महीने में दीपावली के बाद आने वाले पहले शुक्रवार को। ठीक है, कार्तिक अमावस्या को क्या मनाया जाता है? दीपावली। दीपावली के बाद आने वाले पहले शुक्रवार को, पहले शुक्रवार को जो है मां अंगार मोती माता का जो मेला है ये आयोजित होता है आपके धमतरी के गंगरेल में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। छत्तीसवें नेशनल गेम 2022 का आयोजन गुजरात में हुआ। ऑप्शन आपके दूसरा कथन है, इसमें छत्तीसगढ़ ने कुल तेरह पदक जीते। ऑप्शन सी है, खिलाड़ी अमितेश मिश्र ने स्पीड स्केटिंग में स्वर्ण पदक जीता। ऑप्शन डी है, कौशल नंदिनी ठाकुर ने कैनोइंग में रजत पदक जीता। ठीक है, चारों स्टेटमेंट को ध्यान से देखिए। छत्तीसवां नेशनल गेम यानी कि राष्ट्रीय खेल जो है ये 2022 का आयोजन गुजरात में हुआ। छत्तीसगढ़ ने कुल तेरह पदक जीते। अमितेश मिश्र, खिलाड़ी अमितेश मिश्र ने स्पीड स्केटिंग में स्वर्ण पदक जीता। कौशल नंदिनी ठाकुर ने कैनोइंग में रजत पदक जीता। कैनोइंग जो है ये एक प्रकार का नौका नौका दौड़ होता है, ठीक है, जो आपके पानी में जो तैरने वाला जो नाव है, नौका है, उसकी जो है रेस होती है। देखिए, तो इसमें से ये जो चारों के चारों कथन है, चारों कथन को ध्यान से पढ़िए। केवल एक, केवल अ और ब, केवल अ ब और स, केवल अ ब स और द। देखिए, नेशनल गेम का आयोजन गुजरात में हुआ, छत्तीसगढ़ ने तेरह पदक जीते, ये भी सही है। अमितेश मिश्र जिन्होंने इसके स्पीड स्केटिंग में स्वर्ण पदक जीता और कौशल नंदनी ने कैनोइंग में रजत पदक जीता। चारों के चारों कथन सही है। ठीक है, देखिए यहां पर जो है आपके टोटल तेरह पदक हमारे प्रदेश के खिलाड़ियों ने जीता। कौन कौन से खिलाड़ी थे, किस किस वर्ग से थे, किसने स्वर्ण जीता, किसने रजत पदक जीता, इसको ध्यान देना है। टोटल दो गोल्ड मेडल, पांच सिल्वर मेडल, छह ब्रॉन्ज मेडल के साथ छत्तीसगढ़ ने टोटल तेरह मेडल जीते इस नेशनल गेम्स में। स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 स्वच्छ भारत मिशन शहरी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन अ, श्रेष्ठ प्रदर्शन वाले राज्यों की श्रेणी में छत्तीसगढ़ प्रथम स्थान पर रहा। ऑप्शन ब, एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों शहरों की सूची में अंबिकापुर दूसरे स्थान पर रहा। ऑप्शन स, एक से एक लाख से कम आबादी वाले शहरों में पाटन प्रथम स्थान पर रहा। ठीक है, इसकी पूरी रैंकिंग भी करंट अफेयर की बुक में दी गई है, वहां से देख सकते हैं। देखिए, श्रेष्ठ प्रदर्शन वाले राज्यों की सूची में छत्तीसगढ़ प्रथम स्थान पर रहा, यह गलत है, क्योंकि श्रेष्ठ प्रदर्शन वाले राज्यों की सूची में छत्तीसगढ़ जो है ये सेकंड पोजीशन पर रहा, पहले पोजीशन पर था आपका मध्य प्रदेश। ठीक है, एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की सूची में अंबिकापुर दूसरे स्थान पर रहा, यह भी गलत है, अंबिकापुर जो है ये आपके दसवें स्थान पर रहा। ठीक है, एक लाख से कम आबादी वाले शहरों की सूची में पाटन प्रथम स्थान पर रहा, यह भी गलत है, पाटन जो है ये आपके सेकंड पोजीशन पे रहा एक लाख से अधिक एक लाख से कम आबादी वाले शहरों में। तो इसमें से जो है कौन कौन से कथन गलत है, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही नहीं है पूछ रहा है, तो अ ब और स तीनों सही नहीं है। ठीक है, Mahatma Gandhi rural industrial park, जिसका शॉर्ट फॉर्म है रीपा, के प्रथम चरण में कुल कितने इंडस्ट्रियल पार्क विकसित किए जाएंगे? देखिए, Mahatma Gandhi rural industrial park, ये इसका लोगो है, ठीक है, प्रदेश सरकार के द्वारा इसके लोगो का अनावरण किया गया है। नाम से स्पष्ट है, रूरल इंडस्ट्रियल पार्क। प्रदेश सरकार जो है ग्रामीण क्षेत्रों में गौठानों के माध्यम से उस क्षेत्र में आजीविका के नए नए साधन विकसित करने का प्रयास कर रही है।
यानी कि गौठानों में मुर्गी पालन, बकरी पालन, सुअर पालन, इसके अलावा गेहूं को पीसने के लिए आटा चक्की, तेल निकालने के लिए आ, आ, आपका तेल निकालने का मशीन, ठीक है। तो ऐसे जो है जो गौठान है, गौठान में केवल गायों के पालन नहीं, वहां पर जो है अलग अलग तरीकों से वहां पे जो है उद्योग स्थापित करना, ठीक है, आजीविका के नए नए संसाधन स्थापित करना। तो महात्मा गांधी रूरल इंडस्ट्रियल योजना जो है इसकी शुरुआत इसकी शुरुआत 2 अक्टूबर 2 अक्टूबर 2022 को 2 अक्टूबर 2022 को महात्मा गांधी जी के जन्म जयंती के अवसर पर इस योजना की शुरुआत की गई। इसके प्रथम चरण में टोटल 300, ठीक है, टोटल 300 पार्क स्थापित किए जाएंगे। प्रत्येक विकास खंड के अंतर्गत दो पार्क स्थापित किए जाएंगे। इसके लिए गौठानों में एक से तीन एकड़ तक की भूमि अलॉट की जाएगी, ठीक है। जो जो बोला समझिएगा। इस योजना की शुरुआत कब हुई? 2 अक्टूबर 2022 को, जिसके प्रथम चरण में टोटल 300 पार्क स्थापित किए जाएंगे। प्रत्येक विकास खंड में दो पार्क स्थापित किए जाने का प्रावधान है और साथ ही साथ हर एक गौठान में 101 से लेकर तीन एकड़ तक की भूमि इसके अंतर्गत अलॉट की जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, बीस दुआरिया मंदिर किस जिले में स्थित है? Option A Balod, option B Bastar, option C Kanker, option D Bilaspur. यह है आपका बीस दुआरिया मंदिर। एक्चुअली में ये जो मंदिर है इसमें प्रवेश के लिए टोटल 20 द्वार बने हुए हैं। तो ये जो बीस द्वारिया मंदिर है ये मौजूद है आपके रतनपुर बिलासपुर में, ठीक है। बिलासपुर जिले के रतनपुर में मौजूद है आपके बीस दुआरिया मंदिर। ये जो आपके बीस दुआरिया मंदिर है ये कलचुरी कालीन है, ठीक है। ये जो है ये आपके कलचुरी कालीन मंदिर है। ये मंदिर का निर्माण किसने करवाया ऐसी कोई जानकारी नहीं मिलती, लेकिन इस मंदिर में जगह जगह पर लिखा हुआ है राजसिंह भव्य स्मारक, ठीक है, राजसिंह का भव्य स्मारक ऐसा जगह जगह पर लिखा हुआ है, लेकिन इसका निर्माण इन्होंने करवाया इसके भी कोई प्रमाण नहीं मिलते। इस ये जो आपके बीस द्वारिया मंदिर है इसमें किस देवी या देवता की प्रतिमा है पूछा जाए तो ध्यान दीजिएगा यहां पर कोई भी प्रतिमा नहीं है। इस मंदिर में कोई भी प्रतिमा नहीं है, प्रतिमा विहीन मंदिर है, ठीक है। तो यह है आपका बीस द्वारिया मंदिर। हाल ही में चर्चा में क्यों रहा? क्योंकि प्रदेश सरकार के द्वारा दो मंदिर, एक पेदम्मा गुड़ी और दूसरा बीस द्वारिया, इन दो मंदिर को केंद्रीय संरक्षित स्मारकों की सूची में शामिल किए जाने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका पेदम्मा गुड़ी किस जिले में स्थित है? Option A Bastar, option B Dantewada, option C Kanker, option D Kondagaon. यह है आपका पेदम्मा गुड़ी। पेदम्मा गुड़ी जो है, पेदम्मा का पेदम्मा, ये जो आपका पेदम्मा शब्द है, देखिए पेदम्मा का अर्थ होता है बड़ी मां, ठीक है, बड़ी मां, और गुड़ी का मतलब होता है आपका मंदिर, ठीक है, या देव स्थल। ये हमारे जनजातीय प्रचलित है गुड़ी, देवगुड़ी, ठीक है। तो जो पेदम्मा गुड़ी है ये मौजूद है आपके बारसूर दंतेवाड़ा में। कहां पर मौजूद है? बारसूर ठीक है, दंतेवाड़ा के जिले के बारसूर में मौजूद है आपका पेदम्मा गुड़ी। देखिए ये जो पेदम्मा गुड़ी है ये काकतीय शासन के समय अन्नम देव के टाइम पीरियड से बना हुआ है। ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर के अंदर जो आपकी प्रतिमा मौजूद है ये माता पार्वती को समर्पित है। ठीक है, माता पार्वती को समर्पित है इस मंदिर के अंदर मौजूद प्रतिमा। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, अन्नम देव के टाइम पीरियड से बना हुआ है। इस मंदिर को भी केंद्रीय संरक्षित स्थलों की सूची में शामिल करने का प्रयास कर रही है प्रदेश सरकार। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, पर्वतारोही एवं वर्ष 2022 में उनकी उपलब्धि यानी कि पर्वतारोहण को सुमिलित कीजिए। यहां पर पर्वतारोहियों के नाम दिए गए हैं और यहां पे माउंटेन के नाम दिए गए हैं जिसे उन्होंने वर्ष 2022 में, वर्ष 2022 यानी कि पिछले साल में फतह किया। ठीक है, जैसे कि याशी जैन, ठीक है, देखिए मैं सुमेलित करते हुए चलता हूं। याशी जैन जिसने माउंट किलीमंजारो को, ठीक है, वर्ष 2022 में इन्होंने माउंट किलीमंजारो को फतह किया। अंकिता गुप्ता, अंकिता गुप्ता जो है इन्होंने माउंट एल्ब्रुस जिसकी ऊंचाई 5642 मीटर है इसे फतह किया। चमनलाल कोसे जिन्होंने आपके फ्रेंडशिप पिक जिसकी ऊंचाई बावन उनब्बे मीटर है, और नैना सिंह धाकड़ जिन्होंने आपके माउंट एवरेस्ट अट्ठासी अड़तालीस दशमलव आठ छह मीटर इसे इसका जो है पर्वतारोहण किया। ठीक है, देखिए याशी जैन जो कि रायगढ़ के निवासी है, माउंट किलीमंजारो, माउंट किलीमंजारो जो कि तंजानिया में स्थित है। ठीक है, इसके अलावा अंकिता गुप्ता, अंकिता गुप्ता जो कि पुलिस में है, आपके कबीरधाम जिले से संबंधित है, माउंट एल्ब्रुस पे इन्होंने वर्ष 2022 से फतह किया। चमनलाल कोसे जिन्होंने आपके फ्रेंडशिप पिक, फ्रेंडशिप पिक जो है ये आपके हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश के शिलोंग वैली मौजूद है आपका फ्रेंडशिप पिक, वहां पे जो है इन्होंने पर्वतारोहण किया। नैना सिंह धाकड़ जिन्हें आपके साहसिक पुरस्कार प्रदान किया गया राष्ट्रपति के द्वारा माउंट एवरेस्ट जिसकी ऊंचाई 8848 मीटर इसकी ऊंचाई है, माउंट एवरेस्ट जो कि नेपाल और तिब्बत की सीमा पर मौजूद है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इतना याद रखना है। ठीक, तो ये सभी को सुमेलित कीजिए। देखिए एक और आता है जो, ये तो आपका माउंट एवरेस्ट है जिसकी ऊंचाई जो है 8848 है। हमारे प्रदेश के बहुत से पर्वतारोही है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट के बेस का पर्वतारोहण किया है। माउंट एवरेस्ट और एक आता है माउंट एवरेस्ट बेस, जो माउंट एवरेस्ट बेस है ना उसकी ऊंचाई लगभग 5300 मीटर के आसपास है, लेकिन जो एक्चुअल माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है उसको, उस पर जो है आपके पर्वतारोहण करने वाली हमारे प्रदेश की एकमात्र महिला पर्वतारोही है आपके नैना सिंह धाकड़। ठीक है, बाकी आपके माउंट एवरेस्ट बेस पे बहुत से लोग आपके पर्वतारोहण कर चुके हैं। ठीक, नेक्स्ट देखिए, ये कुछ आपके थ्योरी है, इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा। छत्तीसगढ़ में चार नए मेडिकल कॉलेज की घोषणा की गई है, स्थापना की। प्रदेश में वर्तमान में टोटल तेरह मेडिकल कॉलेज है, दस गवर्नमेंट है, तीन आपके प्राइवेट सेक्टर के हैं, चार और की घोषणा की गई है, एक है कबीरधाम में, दूसरा जांजगीर चांपा में, तीसरा दंतेवाड़ा में और चौथा मनेन्द्रगढ़ में। सभी में सीटों की संख्या कितनी है, सौ सौ। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, तुलुंग बांध इको पर्यटन केंद्र ये किस जिले में स्थित है? Option A Sukma, option B Bijapur, option C Korba, option D Jashpur. तो ध्यान दीजिएगा ये मौजूद है आपके सुकमा में। जो आपका तुलुंग बांध इको पर्यटन केंद्र जो है ये अभी काफी चर्चा में रहा लास्ट ईयर। ये एक नाले के ऊपर निर्मित एक बांध है जिसकी पानी अंतिम रूप से जाकर के शबरी नदी में जाकर के मिल मिल जाती है, ठीक है। तो ये जो आपके तुलुंग बांध इको पर्यटन केंद्र किस जिले में है पूछा जाए तो ये मौजूद है आपके सुकमा जिले में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कुछ आपके विविध वाले फैक्ट है। होंगावेला मेला, इसका आयोजन कहां पर होता है? इसका आयोजन होता है आपके दंतेवाड़ा जिला के बिंजाम गादापाल में। अब देखिए प्रदेश में 17 अक्टूबर 2022 तक की स्थिति में प्रदेश में तहसीलों की संख्या कितनी है पूछा जाए तो 227 और अनुविभाग की संख्या है 108। देखिए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा अभी भी बहुत से आपके नए तहसीलों को बनाए जाने की घोषणा की जा रही है, लेकिन वो केवल घोषणा किया गया है, ऑफिशियल तरीके से वो तहसील बने नहीं है। एक दिन जितनी भी घोषणाएं की गई है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा, उन सभी को किसी एक दिन जो है उन तहसीलों का उद्घाटन किया जाएगा। अभी केवल घोषणाएं हो रही है। वैसे ही 17 अक्टूबर 2022 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा आपके 25 नए जिलों का उद्घाटन किया गया और अभी वर्तमान में ऑफिशियल तौर पर तहसीलों की संख्या कितनी है, 227। हमारे छत्तीसगढ़ का एकलौता महालक्ष्मी मंदिर या लखनी माता मंदिर, एकवीरा माता मंदिर, ये जो है ये मौजूद है आपके रतनपुर में, जिसका निर्माण 1179 में रत्नदेव तृतीय के मंत्री गंगाधर के द्वारा किया गया। Double decker cruise safari, double decker cruise safari, cruise का मतलब होता है एक शिप जो कि लग्जरी शिप जिसके ऊपर दो माले होंगे, ठीक है। ये आपके सतरेंगा कोरबा में प्रस्तावित है। चूना भंडारी क्षेत्र बलौदा बाजार के हिरमी, करही चंडी, खपराडीही और आपके जांजगीर चांपा के ढाबाडीही, ये कुछ आपके मिसलेनियस है, इसे अलग से आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ में जुरासिक कालीन टी फर्न के साक्ष्य किस जिले में प्राप्त हुए हैं? Option A Manendragarh, option B Korea, option C Dantewada, option D आपके महासमुंद। देखिए टी फर्न, टी फर्न जो है एक पौधा है, एक पौधा है जिसे कहा जा रहा है कि ये 36 करोड़ साल पुराना, 3600 करोड़ साल पुराना आपका पौधा है। ये पौधा आपके डायनासोर के जमाने का है, ठीक है, जिसे शाकाहारी डायनासोर, जिनका आपका गर्दन काफी लंबा हुआ करता था, ये शाकाहारी आपके डायनासोर का ये एक भोजन था, ठीक है। इसी के समीप जो है एक झरना भी प्राप्त हुआ है इस आपके टी फर्न को खा करके। यहाँ पे टी फर्न का बगीचा प्राप्त हुआ है, कोई एक पौधा नहीं, पूरा का पूरा बगीचा प्राप्त हुआ है। इन बगीचे से जो है डायनासोर आपके पौधे को खा करके समीप मौजूद झरने में जाकर के अपनी प्यास बुझाया जा करते थे, ऐसा दावा किया जा रहा है। देखिए अभी वर्तमान में ये जो आपका टी फर्न है, वर्तमान में हमारे पूरे भारत भर में से अगर आपके जो कोयले के जो आपके साक्ष्य मिल रहे हैं, कोयले के जो जीवाश्म मिल रहे हैं, उसमें से जो सर्वाधिक जीवाश्म है वो इसी टी फर्न पौधे के ही है, ठीक है। ये तो अभी के समय में ये जो आपको पौधा मिला इसकी हाइट काफी कम है, लेकिन एक्चुअली में ये पौधे काफी लंबे होते हैं, इनको इन्हें पूर्ण रूप से विकसित होने में काफी लंबा समय लगता है, ठीक है। तो ये मिला है आपके दंतेवाड़ा के, दंतेवाड़ा के बैलाडीला की पहाड़ी में।
ठीक है, दंतेवाड़ा के बैलाडीला की पहाड़ी में ये आपके टी फर्न पौधा प्राप्त हुआ है। इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। ठीक है, आपके मध्य प्रदेश के पंचवटी में और पचमढ़ी में और हमारे छत्तीसगढ़ के बैलाडीला की पहाड़ी में ही ये टी फर्न पौधे आज भी मौजूद है। इसके जीवाश्म तो पूरे भारत भर में है, जहां जहां पे इसके जीवाश्म सर्वाधिक है वहीं से जो है कोयला निकल रहा है। ठीक है, लेकिन जो आपके जीवित अवस्था में जो पौधे हैं ये आपके मध्य प्रदेश के पंचवटी में और पचमढ़ी में और हमारे छत्तीसगढ़ के बैलाडीला की पहाड़ी में ही मौजूद है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, माना जाता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में कोरिया के महाराजा द्वारा भारत के किस पशु प्रजाति के अंतिम ज्ञात जीवित सदस्यों की गोली मारकर हत्या कर दी गई? ऑप्शन ए एशियाई चीता, ऑप्शन बी नीलगिरी तरह, ऑप्शन सी सुमात्राई गेंडिया गेंडा, ऑप्शन डी गुलाबी सिर वाला बतख। देखिए ये जो क्वेश्चन है ये कौन बनेगा करोड़पति के अभी 2022 वाले एपिसोड में पूछा गया था। इसका आंसर होगा आपका एशियाई चीता, सेम क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, ये है आपके कोरिया रियासत के महाराजा रामानुज प्रताप सिंहदेव, जिनके द्वारा तीन आपके चीतों का शिकार किया गया था। एक्चुअली में इन्होंने कोई शौक से इन चीतों का शिकार नहीं किया था, ये आदमखोर चीते थे। ठीक है, आदमखोर चीते थे जो कि आपके गांव में घुस करके इंसानों को खा जाया कर रहे थे। तो इंसानों को, ग्रामीणों को बचाने के लिए इन रामानुज प्रताप सिंहदेव के द्वारा इन तीन चीतों का शिकार किया गया और ये आखिरी चीते माने जाते हैं भारत के। इन चीकों का, इन चीतों के शिकार के पश्चात इन चीतों को वर्ष उन्नीस सौ बावन में विलुप्त प्राय पशुओं की श्रेणी में, विलुप्त प्राय प्रजातियों की श्रेणी में इन्हें शामिल कर दिया गया। इसके बाद ये चीते जो है भारत में कहीं भी नहीं दिखे। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नामीबिया से आठ चीतों को जो है मंगवाया गया है और इन्हें कूनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में उन आठ चीतों को छोड़ा गया है। ठीक है, इसलिए काफी चर्चा में रहा। देखिए केबीसी का क्वेश्चन पूछा गया था, माना जाता है उन्नीस सौ सैंतालीस में कोरिया के महाराजा ने भारत की प्रजाति के अंतिम ज्ञात जीवित सदस्यों की गोली मार के हत्या कर दी थी। तो ये जो आपके बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री के दस्तावेज के अनुसार 1948 में भारत के आखिरी चीतों का रामगढ़ के जंगलों के सोनहत ब्लॉक में आपके सोनहत ब्लॉक में शिकार करने का उल्लेख मिलता है। रामानुज प्रताप सिंह देव ने जो है कोरिया रियासत के जो राजा थे, गांव वालों की रक्षा के लिए इन्हें इनका शिकार किया था। उन्नीस सौ बावन में वन्य प्राणी चीता को जो है विलुप्त घोषित कर दिया गया। ठीक है, मध्य प्रदेश के श्योपुर में कूनो राष्ट्रीय उद्यान, कूनो नेशनल पार्क में जो है नामीबिया से आठ चीते लाए गए और इनके इनके नाम सामने आए हैं। देखिए आठ चीते जिनका नाम आशा, सिया, सियाया, ओबान, सिबली, सियासा, सवाना, साशा, फ्रेडी, ये इनके नाम है। इसमें से जो एक आपके मादा चीता है इसका नाम आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा रखा गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक खेल 6 अक्टूबर 2022 से लेकर के 6 जनवरी 2023 तक आयोजित हुआ। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में दो श्रेणियों में 16 प्रकार के खेलों को शामिल किया गया। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में खेलों के आधार पर तीन आयु वर्ग में प्रतिभागी शामिल हुए। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में अलग अलग कुल छह स्तरों पर संपन्न हुआ। देखिए, छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का जो ऑफिशियल आयोजन, जो डेट डिसाइड हुआ था, वो था 6 अक्टूबर 2022 से लेकर के 6 जनवरी 2023 तक, ठीक है। इसमें दो श्रेणियों में 16 प्रकार के खेलों को शामिल किया गया, यह गलत है। इसमें केवल 14 प्रकार के खेलों को शामिल किया गया था। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक के आधार पर तीन आयु वर्ग में प्रतिभागी शामिल हुए थे। जी हाँ, इसमें जो है बालक वर्ग था, युवा वर्ग था और बुजुर्ग वर्ग था। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक अलग अलग चरणों में छह स्तरों में संपन्न हुआ। एक था आपका जो राजीव मितान क्लब, दूसरा था आपका जोन क्लब, तीसरा था विकासखंड, चौथा था चौथा था आपका संभाग, एक था आपका राज्य स्तरीय, ठीक है, और एक था आपका जिला स्तरीय। तो, तो, टोटल आपके छह चरण में हुए। तो इसमें जो ऑप्शन बी है ये गलत होगा, बाकी सभी सही है, ठीक है। तो देखिए, इसका जो आयोजन है 6 अक्टूबर से ले 2022 से लेकर 6 जनवरी 2023 तक हुआ। दो श्रेणियों में 14 खेल आयोजित हुए। एक था आपका एकल श्रेणी और दूसरा था दलीय श्रेणी, यानी कि सिंगल प्लेयर और आपके groups of player. Single player में बिल्लस, फुगड़ी, गेड़ी दौड़। देखिए पूछ सकता है निम्नलिखित में से कौन सा एक खेल एक सदस्यीय खेला जाता है या कौन सा एक खेल दलीय श्रेणी में खेला जाता है। तो बिल्लस, फुगड़ी, गेड़ी दौड़, भौरा, सौ मीटर दौड़, लंबी कूद, ये केवल एक एक सदस्य खेल है। और एक दलीय श्रेणी जिसमें गिल्ली डंडा, पिट्ठुल, संखली, लंगड़ी दौड़, कबड्डी, खो खो, रस्सा कस्सी, बाटी, ये सभी के सभी ग्रुप में खेला जाता है, ठीक है। तीन श्रेणी में था, अठारह वर्ष आयु वर्ग के बालक वर्ग, द्वितीय जो वर्ग था वो अठारह चालीस वर्ष और तीसरा था चालीस वर्ष से अधिक आयु। राजीव मितान क्लब, जोन स्तर, विकासखंड स्तर, जिला स्तर, संभाग स्तर और आपका राज्य स्तर, टोटल छह आपके पार्ट में जो है, यानी कि छह स्तर पर यह खेल खेला गया। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित देखिए कथन अ क्या बोल रहा है, अनुसूचित जाति एससी और अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी सलाहकार परिषद के अध्यक्ष मुख्यमंत्री होंगे। अभी हाल फिलहाल में कैबिनेट के द्वारा डिसाइड किया गया है कि अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा वर्ग सलाहकार परिषद का गठन किया जाएगा। अनुसूचित जनजाति सलाहकार परिषद का गठन पहले ही किया जा चुका है। जाति और अनुसूचित जाति एससी और ओबीसी सलाहकार परिषद का गठन किए जाने की मंजूरी दी गई है कैबिनेट के द्वारा। तो एससी और ओबीसी सलाहकार परिषद के जो अध्यक्ष है ये मुख्यमंत्री होंगे। इन परिषद का जो उपाध्यक्ष है वो गृह मंत्री होंगे। ऑप्शन यानी कथन ब। कथन स, अनुसूचित जाति सलाहकार परिषद में सदस्यों की संख्या 20 निर्धारित की गई है, जिसमें से पांच सदस्य विधानसभा अनुसूचित जाति निर्वाचित सदस्य होंगे। और ऑप्शन कथन द है, अन्य पिछड़ा वर्ग सलाहकार परिषद में 40 निर्धारित 40 सदस्य निर्धारित है, जिसमें 10 सदस्य विधानसभा के अन्य पिछड़ा वर्ग के निर्वाचित सदस्य होंगे। सही उत्तर चुनिए, केवल अ, केवल अ और ब, केवल अ ब और स, और केवल सॉरी उपरोक्त सभी। तो देखिए एससी और ओबीसी सलाहकार परिषद के जो अध्यक्ष है ये मुख्यमंत्री होंगे, ये कथन सही है। इन परिषद के उपाध्यक्ष गृह मंत्री होंगे, ये गलत है। इसमें जो है भार साधक, भार साधक मंत्री, भार साधक मंत्री यानी कि ऐसे मंत्री जो कि आपके अनुसूचित जिन्हें जो है अनुसूचित जाति विकास या अन्य पिछड़ा वर्ग विकास का जो है उन्हें कैबिनेट सौंपा गया है, वो इसके उपाध्यक्ष होंगे। ऐसा नहीं कि गृह मंत्री इसके उपाध्यक्ष होंगे। अनुसूचित जाति सलाहकार परिषद में सदस्यों की संख्या 20 निर्धारित है, जिससे पांच विधानसभा के अनुसूचित जाति निर्वाचित सदस्य होंगे और बाकी बचे हुए जो शेष सदस्य है वो राज्य सरकार द्वारा मनोनीत किए जाएंगे। अन्य, ये भी कथन सही है। अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के सदस्य की संख्या 40 निर्धारित की गई है, जिसमें 10 सदस्य विधानसभा अन्य पिछड़ा वर्ग के निर्वाचित सदस्य होंगे और बाकी जो शेष सदस्य है वो आपके राज्यसभा मनोनीत करेगा। तो इसमें से ऑप्शन जो है केवल ब गलत है, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? सभी के सभी ऑप्शन जो है इसमें गलत है। इसमें यह होगा अ, अ, स और द होगा, ठीक है, अ, स और द होगा। एक चीज इसमें करेक्शन कराना है, ध्यान दीजिएगा, जो हमारी करंट अफेयर की बुक है उसमें पेज नंबर 71, पेज नंबर 71 में टेबल बना हुआ है। एक साइड है अनुसूचित जाति सलाहकार परिषद और दूसरे साइड है आपको ओबीसी परिषद। तो जो दोनों तरफ जो है सेम चीज कट कॉपी पेस्ट, जो निर्वाचित सदस्य है उसमें लिखा हुआ है, देखिए अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी सलाहकार परिषद का जो बॉक्स बना हुआ है, सदस्य संख्या 40 सही है, निर्वाचित सदस्य विधानसभा के एससी 10 सदस्य हो गया, यानी कि यहां पे एससी नहीं होगा, यहां पे होगा ओबीसी, ठीक है, इसको करेक्ट कीजिएगा। यहां पर हो सकता है कैमरा में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, यहां पर जो है आपका दो बॉक्स बने हुए हैं, इसमें जो आपका सेकंड बॉक्स है, ठीक है, जो सेकंड नंबर का बॉक्स है, इस सेकंड नंबर के बॉक्स में यहां पर आपका एससी लिखा हुआ है, इस एससी को ओबीसी कर लीजिएगा, ठीक है, ये एक करेक्शन है इस बुक में जिसे कीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित कौन, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? डूमर टोला, राजनांदगांव, कॉपर, यहां पर जो है स्थान और खनिजों के नाम यहां पे दिए गए। डूमर टोला राजनांदगांव जहां पे कॉपर के साक्ष्य मिले हैं, कुमा कोलेंग दंतेवाड़ा जहां पे टीन, मुंडपाल सुकमा जहां पे लिथियम और तुमड़ीसुर कांकेर जहां पे यूरेनियम के साक्ष्य मिले हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है ऐसा कहा जा रहा है। अभी हाल ही में हमारे प्रदेश में जो है टोटल 108 स्थलों पर सर्वे किया गया, जिसमें हमारे प्रदेश के बहुत से स्थानों पर नए नए खनिजों की खोज हुई है। जैसे कि जो डूमर टोला राजनांदगांव है, यहाँ पे कॉपर खनिज के भंडारण के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। कुमा कोलेंग दंतेवाड़ा यहाँ पे टीन के नवीनतम भंडारण के साक्ष्य मिले हैं। मुंडपाल सुकमा जहां पे लिथियम, लिथियम जो कि आज के डेट में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के लिए बैटरी बनाने के लिए काफी यूज में आ रहा है, उसके साक्ष्य मिले हैं। तुमड़ीसुर कांकेर यहाँ पे यूरेनियम नहीं, यहाँ पे सोने के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है, सोना यानी कि गोल्ड। तो ये जो आपका ऑप्शन डी है ये सुमेलित नहीं है, ठीक है। टोटल 108 स्थानों का चयन हुआ है। यहाँ पे आप पूरा का पूरा लिस्ट देख सकते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो लिथियम है, लिथियम जो है ये हमारे सुकमा में प्राप्त हुआ है, ठीक है, सुकमा जिले में जो है लिथियम के भंडारण प्राप्त हुए हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। और कॉपर यानी कि तांबा जो है ये राजनांदगांव के डूमरटोला ब्लॉक में प्राप्त हुआ है।
नेक्स्ट देखिए, लोक गायिका लता खापर्डे जिनका हाल ही में निधन हुआ, उनकी उनकी विशिष्ट पहचान है भरथरी गायन, बसदेवा गायन, चंदैनी गायन, विवाह गीत। यह है आपकी लता खापर्डे जो कि लोक गायिका है जिनका हाल ही में निधन हुआ। ये विवाह गीतों के लिए काफी फेमस थी। इन्हें भारत सरकार के द्वारा विवाह गीतों पर रिसर्च करने के लिए फेलोशिप भी प्रदान किया गया था। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। हाल ही में प्रदेश के कुल कितने आदिवासी समुदाय को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल किया गया है? पांच, नौ, बारह और पंद्रह। इसमें मैं ज्यादा डिटेलिंग नहीं करूंगा, पूरा का पूरा एक काफी अच्छे पैटर्न में लिस्ट बना करके मैंने करंट अफेयर के बुक में उसे दर्शाया है, ठीक है। और करंट अफेयर के बुक भी अगर नहीं है किसी के पास तो आप जो है आ, एक दो महीने पहले के वीडियो को जाके देख लीजिएगा, उसमें मैंने पूरा लिस्ट बताया हुआ है, ठीक है। इसमें जो है हमारे प्रदेश में टोटल बयालीस प्रकार की आपकी जनजातीय निवास करती है, जो जो कि आपके अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति वर्ग के अंतर्गत आते हैं। बहुत से ऐसी जनजातियां थी जो कि इन बयालीस प्रकार की जनजातियों में ही शामिल थी, लेकिन उनके नाम की मात्रा मा, मात्राओं में त्रुटि, उन्हें बोले जाने के उच्चारण में त्रुटि के कारण उन्हें जो है योजनाओं का लाभ नहीं मिल पाता था, वे अनुसूचित जनजाति सूची में शामिल नहीं थे। हाल ही में जो है केंद्र सरकार के द्वारा कुल बारह प्रकार के अनुसूचित जनजातियों को कुल बारह प्रकार के आदिवासी समूह को अनुसूचित जनजाति सूची में शामिल किया गया है। इसका नाम याद रखना है, या आंकड़े को याद रखना है। अंजरेल क्षेत्र किस खनिज के भंडारण के लिए, अंजरेल क्षेत्र में किस खनिज का भंडारण है? लौह अयस्क, चूना पत्थर, कॉपर, तांबा और यूरेनियम, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, अंजरेल क्षेत्र जो है यहाँ पे लौह अयस्क का भंडारण है। देखिए बीएसपी अंजरेल रावघाट माइंस, ये जो है रावघाट, ये कहां पर है? कांकेर। यहाँ पे जो है एक अंजरेल माइंस है, यहां से लौह अयस्क की आपूर्ति की जा रही है वर्तमान में भिलाई इस्पात संयंत्र को। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है, ठीक है। इसे याद रखिएगा कि अंजरेल क्षेत्र जो है लौह अयस्क के भंडारण के लिए फेमस है। बीएसपी को वर्तमान में लोहे की आपूर्ति इसी अंजरेल क्षेत्र से की जा रही है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2021 में रायपुर किस स्थान पर था? Option A तीन, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी सात, ऑप्शन डी दस। ईज ऑफ लिविंग का मतलब होता है कि किसी शहर में कितनी सुगमतापूर्वक जीवन व्यापन किया जा सकता है, वहां के लिविंग स्टैंडर्ड के आधार पर, वहां पर जो है बिजली आपूर्ति, पेयजल आपूर्ति, सड़क सुविधा, इन सभी सुविधाओं के आधार पर किसी एक राज्य में, किसी एक राज्य के किसी एक शहर में किस कितनी सुगमता से जीवन व्यापन किया जा सकता है। तो इसमें जो हमारा रायपुर है ये सातवें स्थान पर है। पहले स्थान पर है आपका महाराष्ट्र का पुणे शहर, ठीक है। इसमें केवल बस याद रखना कि रायपुर जो है ये सातवें स्थान पर है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। छत्तीसगढ़ में दलहन की खरीदी की शुरुआत जो है ये 17 अक्टूबर 2022 से की गई। प्रदेश में दलहन की दलहन की खरीदी पीएम आवा पीएम आशा योजना के अंतर्गत की जा रही है। दलहन खरीदी के लिए कुल 20 उपार्जन केंद्र चिन्हांकित किए गए हैं। प्रदेश सरकार के द्वारा मूंग की खरीदी सतहत्तर सौ पचपन रुपए प्रति क्विंटल, उड़द और अरहर की खरीदी छियासठ सौ रुपए प्रति क्विंटल की दर से की जा रही है। सही कथन चुनिए, एक और दो, दो और तीन, एक दो और तीन, एक दो तीन चार।
देखिए यहाँ पर जो है दलहन की खरीदी की शुरुआत जो है 17 अक्टूबर 2022 से इसकी शुरुआत की गई, ये कथन सही है, ठीक है। लेकिन अलग अलग डेट में जो है इनकी शुरुआत होगी, जैसे कि मूंग और उड़द की जो शुरुआत है वो एक ही डेट में हुई, अरहर की शुरुआत जो है खरीदी की शुरुआत वो थोड़ी सी डिले हुई, लेकिन सभी की शुरुआत जो है ये आपके दलहन फसलों की खरीदी की शुरुआत ये सत्रह अक्टूबर से हुई। दलहन खरीदी पीएम आशा योजना के अंतर्गत की जा रही है, ये बिल्कुल सही है, केंद्र सरकार की योजना है। दलहन खरीदी के लिए टोटल 20 उपार्जन केंद्र यानी कि 20 आपके केंद्र बनाए गए हैं जहां पर जाकर किसान अपने दलहन फसलों को बेच सकते हैं, ठीक है। उसके बाद प्रदेश सरकार जो है आपके मूंग को सतहत्तर सौ पचपन, उड़द और अरहर को छियासठ सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीद रही है, ये भी सही है, यानी कि चारों कथन आपके सही है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ में बालवाड़ी योजना का शुभारंभ कब किया गया? ऑप्शन ए पांच जुलाई 2022, ऑप्शन बी पांच अगस्त 2022, ऑप्शन सी पांच सितंबर 2022, ऑप्शन डी पांच अक्टूबर 2022। देखिए बालवाड़ी योजना क्या है, जैसे कि आज के डेट में लेटेस्ट टाइम पे आप जानते हैं प्री स्कूल, ठीक है, प्री स्कूल या इसे आप किंडर गार्डन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, नर्सरी स्कूल के नाम से जानते हैं। तो केंद्र सरकार के द्वारा इस इस नर्सरी स्कूल को, इस किंडर गार्डन को ही, प्री स्कूल को ही कहा बनाया गया है आपके बालवाड़ी। आंगनवाड़ी केंद्रों में ही बालवाड़ी का जो है विकास किया जाएगा, जिसमें देखिए बच्चों को जो है स्कूल में भेजे जाने की आयु पांच साल की, पांच साल के बाद ही आप उन्हें पहली कक्षा में दाखिल कर सकते हैं। लेकिन पहली कक्षा से पहले आता है केजी वन, केजी टू और उससे ही पहले आता है आपका बालवाड़ी, ठीक है। तो ये जो बालवाड़ी जो है, बालवाड़ी योजना की जो शुरुआत है ये मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा आपके शिक्षक दिवस के अवसर पर पांच सितंबर 2022 को इस योजना की शुरुआत हुई। पूरे प्रदेश भर में आपका इक्यावन सौ तिहत्तर, ये आंकड़े को याद रखिएगा, ठीक है, इस नवीन सत्र में इक्यावन सौ तिहत्तर बालवाड़ी केंद्रों की स्थापना की जाएगी, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल का प्रतीक चिन्ह बनाया गया है। ऑप्शन ए राजकीय पशु वन भैंसा, option B tiger boy Chedru, option C Chitrakoot जलप्रपात, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल है उसने हाल फिलहाल में अपना एक प्रतीक चिन्ह लॉन्च किया है और उनका प्रतीक चिन्ह है tiger boy Chedru. Tiger boy Chedru जिसे टाइगर कीट के नाम से भी जाना जाता है, ये अबूझमाड़िया जनजाति से संबंधित था, नारायणपुर जिले का निवासी था, जिसे छत्तीसगढ़ का मोगली भी कहा जाता है। इसने जो है हॉलीवुड के बहुत से पिक्चरों में काम भी किया है। तो ये है आपका टाइगर बॉय चेदरू का प्रतीक चिन्ह, जहां पे एक आपका यहाँ पे टाइगर है और ये इसका एक प्रतीकात्मक मूर्ति बनाया गया है जिसे छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल का प्रतीक चिन्ह भी बनाया गया है, इसे याद रखना। नेक्स्ट देखिए, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना की घोषणा कब की गई? ऑप्शन ए 12 जुलाई 2022, ऑप्शन बी 10 अगस्त 25 अगस्त 2022, ऑप्शन सी 10 सितंबर 2022, ऑप्शन डी 2 अक्टूबर 2022। देखिए जैसे कि आप सभी को पता होगा कि जो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा दाई दीदी मोबाइल क्लिनिक बनाया गया, आपके मुख्यमंत्री शहरी स्लम सहायता योजना के अंतर्गत आपके मोबाइल यूनिट जो मेडिकल मोबाइल यूनिट बनाया गया, यानी कि एक बस होती है जो जगह जगह पर जाकर के अपना शिविर लगाती है और किसी एक शहर के किसी एक कोने में वो बस को खड़ा कर दिया जाता है। वैसे ही दाई दीदी मोबाइल क्लिनिक, वो भी एक बस होता है जिसमें जाकर के महिलाएं अपने जो है छोटे मोटे इलाज करवाती है। उसी के तर्ज पर प्रदेश सरकार जो है शुरू करने जा रही है मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना, जिसके पहले चरण में हर जिले में एक दो आपके चिकित्सा वाहन वहां पे होंगे, जगह जगह पर जाकर के वो गोवंश यानी कि गायों का इलाज करेगी। ठीक है, ये जो है आपके मुख्यमंत्री शहरी स्लम सहायता योजना और मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक के तर्ज पर इसे बनाया जा रहा है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा 10 सितंबर 2022 को इसकी घोषणा की गई थी। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रख लेना। ठीक है, अभी घोषणा हुआ है, अभी इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। प्रदेश के किस जिले में बहुकोशीय समुद्री शैवाल के जीवाश्म प्राप्त हुए? Option A Gariaband, option B Mahasamund, option C Raigarh और ऑप्शन डी मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर। अब देखिए, जहां कहीं पे भी आपके समुद्री शब्द आता है ना, तो पहला माइंड या तो कोरिया में जाएगा या पहला माइंड जो है आपके मनेन्द्रगढ़ में जाएगा, और इससे बचिएगा। ठीक है, देखिए यहां पर जो बात हो रही है बहुकोशीय समुद्री शैवाल की बात हो रही है। शैवाल यानी कि पानी के अंदर पनपने वाले पौधे, इसके साक्ष्य प्राप्त हुए हैं आपके महासमुंद से। महासमुंद में एक नदी प्रवाहित होती है जिसकी नाम है सुरंगी नदी। सुरंगी नदी किस जिले में प्रवाहित प्रवाहित होती है पूछा जाए तो सुरंगी नदी जो है ये आपके महासमुंद जिले से होकर प्रवाहित होती है। तो महासमुंद जिले के अंदर जो है आपके ये जो पौधे हैं, समुद्री शैवाल है, इनके साक्ष्य प्राप्त, इनके जीवाश्म प्राप्त हुए हैं। ठीक है, देखिए जो आपका जो मैरीन फॉसिल पार्क है, मैरीन फॉसिल पार्क आपके मनेन्द्रगढ़ में आपके हसदेव नदी के तट पर स्थित है। ये बहुकोशीय समुद्री शैवाल के जीवाश्म के साक्ष्य है, ठीक है, जो कि महासमुंद में सुरंगी नदी के तट पर प्राप्त हुए हैं। तो बचना, देखिए अगर प्रश्न पूछा जाएगा कि जो आपके मैरीन फॉसिल पार्क यानी कि समुद्री जीवों के जीवाश्म या साक्ष्य कहां पर प्राप्त हुए, जीवों के पूछ रहा है तो वो है आपके मनेन्द्रगढ़ हसदेव नदी के तट पर। और यहां पर बहुकोशीय समुद्री शैवाल पूछ रहा है तो उसका आंसर होगा महासमुंद जिले के सुरंगी नदी के तट पर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कॉमनवेल्थ गेम 2022 का आयोजन बर्मिंघम ब्रिटेन में हुआ। इस गेम में भारत में कुल कुल बाईस स्वर्ण पदक कुल बाईस स्वर्ण पदक जीते। कॉमनवेल्थ गेम में छत्तीसगढ़ से कुल तीन खिलाड़ी शामिल हुए। बैडमिंटन खिलाड़ी आकर्षी कश्यप ने कॉमनवेल्थ गेम में स्वर्ण पदक जीता। सही उत्तर चुनिए। देखिए कॉमनवेल्थ गेम जो है इसका आयोजन बर्मिंघम में हुआ, यह कथन सही है। इस गेम्स में जो है भारत ने कुल 22 स्वर्ण पदक जीते, यह कथन भी सही है। कॉमनवेल्थ गेम में छत्तीसगढ़ से कुल तीन खिलाड़ियों ने शामिल तीन खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया, गलत है, क्योंकि इसमें जो है केवल एक खिलाड़ी शामिल हुई थी, वो भी थी आपकी बैडमिंटन प्लेयर आकर्षी कश्यप। मात्र एक खिलाड़ी जो है जो जिसने जो है कॉमनवेल्थ गेम में छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व किया था।
बैडमिंटन खिलाड़ी आकर्षी कश्यप ने कॉमनवेल्थ गेम 2022 में स्वर्ण पदक जीता, यह भी गलत है क्योंकि इसने जो है आपका रजत पदक जीता। तो कौन सा कथन सही होगा? अ और ब कथन सही होगा, यानी कि ए और सॉरी एक और दो। देखिए ये है आपका कॉमनवेल्थ गेम की सूची। भारत जो है चौथे स्थान पर रहा, 22 स्वर्ण पदक जीते, जिसमें से 22 स्वर्ण, 16 रजत और 23 ब्रॉन्ज मेडल यानी कि कांस्य पदक जीते। टोटल इकसठ पदक जीता गया। ये है आपके आकर्षी कश्यप जिन्होंने रजत पदक जीता आपके बैडमिंटन में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश के वर्तमान पांचवी विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल किस विधानसभा क्षेत्र के विधायक है? देखिए जो हमारी पांचवी विधानसभा है उसके, उसमें पहले जो आपके नेता प्रतिपक्ष थे वो थे आपके धर्मलाल कौशिक। उनके स्थान पर आपके नारायण चंदेल जो है ये नेता प्रतिपक्ष बनाए गए हैं, ठीक है। ये जो आपके नारायण चंदेल जी जो है ये जांजगीर चांपा विधानसभा क्षेत्र से विधायक है, इंपॉर्टेंट है, इनको भी याद रखना। मैच द फॉलोइंग पूछ सकता है। देखिए छत्तीसगढ़ की जो पहली विधानसभा थी उसके नेता प्रतिपक्ष थे नंद कुमार सहाय, जो कि 2002 से 2003, 2000 से 2003 तक थे। दूसरी विधानसभा थे उसके आपके नेता प्रतिपक्ष थे महेंद्र कर्मा 2003 से 2008। तीसरे जो आपके विधानसभा थे उसके नेता प्रतिपक्ष थे आपके रविंद्र चौबे 9 से 13। चौथे के थे टी एस सिंहदेव 2014 से 2018 और पांचवें के प्रथम आपका कार्यकाल था धर्मलाल कौशिक जी का 2019 से 2022 और नारायण चंदेल का 2022 से अभी निरंतर, ठीक है। यानी कि पांचवी विधानसभा में अभी दो नेता प्रतिपक्ष हो चुके हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कृष्ण कुंज योजना की शुरुआत 19 अगस्त 2022 को की गई। इसका शुभारंभ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा रायपुर के तेली बांधा से किया गया। इस योजना में वाणिज्यिक महत्व के पौधों का रोपण किया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत न्यूनतम एक एकड़ की शासकीय भूमि का आवंटन वन विभाग के द्वारा किए जाने का निर्देश दिया गया है। इस योजना का विस्तार संपूर्ण छत्तीसगढ़ में किया जाएगा। देखिए कृष्ण कुंज योजना का जो शुभारंभ है 19 अगस्त 2022 को कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर किया गया, ठीक है। कृष्ण जन्माष्टमी, कृष्ण जन्माष्टमी था आपका जन्माष्टमी, ठीक है, ये था आपके 19 अगस्त 2022 को। इसका शुभारंभ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा रायपुर के तेलीबांधा से किया गया, ये भी सही है। इस योजना में वाणिज्यिक महत्व के पौधों का, ठीक है, वाणिज्यिक महत्व के पौधों, पौधों का रोपण किया जाएगा, ये गलत है। वाणिज्यिक मतलब होता है कमर्शियल, जैसे कि साल, सागौन, साजा, बीजा, ये सभी के सभी कमर्शियल है। इसमें जो है वाणिज्यिक महत्व के पौधों का नहीं, इसमें धार्मिक एवं जीवन उपयोगी पौधों का रोपण किया जाएगा। धार्मिक एवं सांस्कृतिक महत्व के जीवन उपयोगी पौधे, यानी कि देखिए धार्मिक एवं सांस्कृतिक महत्व के, यानी कि ऐसे पौधे जिनका धार्मिक महत्व भी है, जैसे पीपल हो गया, बरगद हो गया, तथा जीवन उपयोगी है। जो पीपल और बरगद के पेड़ है ना, ये काफी ज्यादा मात्रा में ऑक्सीजन आपका छोड़ते हैं, ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन मुक्त करते हैं। तो ये है आपके, तो जो आपका पीपल हो गया, इसके अलावा बरगद हो गया, नीम हो गया, ये सभी जो आपके जो आपके धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व के साथ साथ जीवन उपयोगी पौधों का इसमें रोपण किया जाएगा। तो वाणिज्यिक पौधों का रोपण होगा, ये गलत है। इस योजना के अंतर्गत एक एकड़ की शासकीय भूमि का आवंटन वन विभाग के द्वारा किए जाने का निर्देश है, ये भी कथन सही है। कम से कम एक एकड़ की भूमि वन विभाग जो है ये अलॉट करेगी। इस योजना का विस्तार जो है संपूर्ण छत्तीसगढ़ में है, ये गलत है। ये जो योजना है ये केवल नगरीय क्षेत्र में है, ठीक ठीक है। प्रदेश में जो आपका नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत है, वहां पर जो है इस योजना का विस्तार है, ग्रामीण क्षेत्र के लिए नहीं है ये योजना, ठीक है। तो इसमें आपका ऑप्शन एक, दो और चार, एक, दो और चार सही है। ये कृष्ण कुंज योजना का ये लोगों का भी अनावरण किया गया है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। नेक्स्ट देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा रेडियो कार्यक्रम मन की बात में किस एक ऐतिहासिक पर्व मेले का उल्लेख किया गया? जो आपके मुख्यमंत्री सॉरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा रेडियो कार्यक्रम आता है मन की बात, उसमें जो है उन्होंने हमारे प्रदेश के एक मेले या एक पर्व का उन्होंने जो है उल्लेख किया। बस्तर दशहरा बस्तर, राजीव माघी पुन्नी मेला गरियाबंद, माता मावली मेला नारायणपुर और उपरोक्त सभी। तो देखिए इसमें जो है माता मावली मेला जो कि नारायणपुर में आयोजित होता है, इसका उल्लेख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा मन की बात में किया गया। इंपॉर्टेंट है, इसको करना है। देखिए आप में से कुछ स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया था कि सर आपने तो जो है जो हमारा एक क्लास चला था छत्तीसगढ़ इस पे जनरल स्टडी का, उसमें मैंने बताया था कि सोन कुकनार में जो है माता मा, मावली के मेले का आयोजन होता है जो कि बारह साल में एक बार होता है, और एक है माता मावली का मेला नारायणपुर। तो बच्चे ये पूछ रहे थे कि सर माता मावली का मेला सोन कुकनार में आयोजित होता है कि नारायणपुर में? देखिए माता मावली जो है ये माता दंतेश्वरी का एक प्रतिरूप है। अन्नम देव के द्वारा जो दंतेश्वरी माता की जो अलग अलग जो उनका प्रतिरूप है माता मावली के तौर पर पूरे के पूरे बस्तर के अलग अलग क्षेत्र में स्थापित किया गया। नारायणपुर के साथ साथ बहुत से परगने थे, हर एक परगना में जो है माता मावली का यानी कि दंतेश्वरी माता का एक प्रतिरूप स्थापित किया गया। जहां जहां पे माता मावली की जो प्रतिमाएं थी वहां पर मेले का आयोजन होता था, लेकिन समय बीतने के साथ साथ अलग अलग स्थानों पर मेले का आयोजन होना अब समाप्त हो चुका है। लेकिन नारायणपुर में प्रतिवर्ष आपके माता मावली के मेले का आयोजन होता है जो कि विश्व प्रसिद्ध है। सोन कुकनार में भी आपके माता मावली के मेले का आयोजन होता है जो कि बारह साल में एक बार आयोजित होता है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो नारायणपुर में जो माता मावली के मेले का आयोजन होता है उसका उल्लेख मन की बात में किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ उत्कृष्ट गौठान पुरस्कार 2022 के अंतर्गत प्रदेश के कुल आ, कुल प्रदेश के कुल गौठानों को कुल कितने गौठानों को होगा कुल कितने गौठानों को राज्य स्तरीय सर्वश्रेष्ठ गौठान पुरस्कार सम्मानित किया गया? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी पांच, ऑप्शन डी ग्यारह। तो ध्यान दीजिएगा टोटल तीन आपके गौठान हैं जिन्हें आपके राज्य स्तरीय सर्वश्रेष्ठ गौठान पुरस्कार के लिए चुना गया। कौन कौन से है देखिए, इसका जो पुरस्कार जो प्रदान किया गया 15 अगस्त 2022 को किया गया। आर्थिक गतिविधि में कुशल संचालन एवं उत्कृष्ट कार्य करने के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया। इसमें जो है जो राज्य स्तरीय पचास हजार रुपए और जिला स्तरीय सर्वश्रेष्ठ गौठान को पच्चीस हजार रुपए दिया गया। राज्य स्तरीय में जो आपके दुर्ग जिले के पाटन ब्लॉक के कसेरा गौठान, चटौद गौठान जो कि रायपुर के आरंग में है, और डोंडे हरनगढ़ गौठान जो कि कोयलीबेड़ा कांकेर का है, ये तीनों के तीनों को सर्वश्रेष्ठ गौठान के रूप में राज्य स्तरीय गौठान के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट देखिए, प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना के अंतर्गत प्रदेश के कुल कितने ग्रामों का चिन्हांकन किया गया है? ऑप्शन ए नौ सौ तिहत्तर, ऑप्शन बी ग्यारह सौ पांच, ऑप्शन सी तेरह सौ उनहत्तर, ऑप्शन डी पंद्रह सौ तीस। अब ये प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना है क्या, इसका आंसर देख लीजिए। इसका आंसर है आपका 1530। ये है क्या, इसको थोड़ा डिटेल में बता देता हूं। देखिए, प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना जो है इसका ये संशोधन किया गया है आपके 8 अगस्त 2022 को। इसका पूर्व नाम था जनजातीय उप योजना के लिए विशेष केंद्रीय सहायता। इसका जो क्रियान्वयन है प्रधानमंत्री आदर्श आदि आदर्श ग्राम योजना का जो क्रियान्वयन है ये 2021-22 से लेकर के 2025-26 पांच साल के लिए किया जाएगा। इसमें पूरे देश भर के 500 जनजातियों को कवर किया गया है। देश के कुल छत्तीस सौ छत्तीस हजार चार सौ अट्ठाईस गांव इसके अंतर्गत शामिल हुए हैं। छत्तीसगढ़ में शामिल प्रदेश के सात जिले के 1530 गांव इसके अंतर्गत चिन्हांकित हुए हैं। इसमें क्या है, 50% से अधिक अनुसूचित जनजाति आबादी संकेंद्रण वाले अनुसूचित जाति बहु बहुल गांवों को एकीकृत विकास करना है, यानी कि आदिवासी बहुल क्षेत्र के जो गांव है उनके विकास के लिए चलाया जा रहा है एक ये आपका केंद्रीय योजना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, सतनाम पंथ के प्रवर्तक गुरु घासीदास जी ने अपना अंतिम उपदेश किस स्थान पर दिया था? Option A Chetwapuri Dham, option B Telasi Bada, option C Dalhapodi और ऑप्शन डी गिरौदपुरी। ये सभी के सभी जो स्थान है ये सतनाम पंथ का एक प्रमुख धार्मिक केंद्र है। ठीक है, अगर हम चेटवापुरी धाम की बात करें तो शिवनाथ नदी के तट पर बेमेतरा जिले में स्थित है। तेल, तेल, तेलासीबाड़ा ये भी बलौदा बाजार में है। दल्हापोड़ी और आपकी गिरौदपुरी, जो आपका दल्हापोड़ी है, देखिए दल्हापोड़ी आपके अकलतरा में मौजूद है। अकलतरा में आपकी जांजगीर चांपा में मौजूद है दल्हापोड़ी। देखिए जो दल्हापोड़ी है ये एक गांव है, इसी के पास मौजूद है आपका दल्हा पहाड़। दल्हा पहाड़ देखिए, दल्हा पहाड़ जहां पर दल्हा पहाड़ जहां पर प्रतिवर्ष नाग पंचमी के दिन, ठीक है, नाग पंचमी के दिन यहां पर प्रतिवर्ष मेला भरता है, जो कि जांजगीर चांपा के अकलतरा में स्थित है ये दल्हा पहाड़। ठीक है, दल्हा पहाड़, ये दल्हा पोड़ी में जो है गुरु घासीदास जी ने अपना अंतिम उपदेश दिया था। नाग पंचमी के दिन इस पहाड़ के ऊपर मौजूद है एक जलकुंड जिसमें स्नान करने से चर्म रोग से मुक्ति पाया जा सकता है, ऐसा यहाँ पर स्थानीय स्तर पर मान्यता प्रचलित है। इंपॉर्टेंट याद रखना है चेटवापुरी धाम, जहां पे आपके गुरु घासीदास जी के वंशज अमरदास जी का यहाँ पर जो है समाधि स्थल है। तेलासीबाड़ा गिरौदपुरी, गिरौदपुरी जहां पे गुरु घासीदास जी का जन्म हुआ था, तेलासीबाड़ा जो कि एक आपके सतनाम पंथ का प्रमुख धार्मिक स्थल है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका हाल ही में चर्चा में रहा सुपर वासुकी क्या है? एक सुपर क्रिटिकल ताप विद्युत संयंत्र, एक रेलवे मालगाड़ी, एक ट्रिपल पी मॉडल पर आधारित एथेनॉल प्लांट, एक धान की प्रजाति। तो देखिए सुपर वासुकी, वासुकी जो है ये शेषनाग के भाई है, सांप है, ठीक है। ये जो सुपर वासुकी है ये एक रेलवे मालगाड़ी है, ठीक है, रेलवे मालगाड़ी है, देश की सबसे लंबी रेलगाड़ी। सुपर वासुकी जो है इसमें टोटल दो सौ पंचानवे डिब्बे थे, जिसकी लोडिंग कैपेसिटी सत्ताईस हजार टन कोयले को लेकर के ये चला था। ये जो है इसका परिचालन कोरबा, कोरबा से राजनांदगांव के मध्य किया गया, ठीक है, कोरबा से राजनांदगांव के मध्य जो है इसका परिचालन किया गया था। इसमें टोटल छह इंजन थे, इसकी लंबाई थी आपकी 3.5 किलोमीटर। इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना, ठीक है, सुपर वासुकी। नेक्स्ट देखिए, झुमका आइलैंड किस जिले में स्थित है? ये जो Jhumka island, option A Manendragarh, option B Korea, option C Surguja, option D Surajpur. इसमें जो कंफ्यूजन होगा वो मनेन्द्रगढ़ और कोरिया को लेकर के होगा, तो ध्यान रखना झुमका आइलैंड जो है ये झुमका डैम कोरिया में मौजूद है। कोरिया के बैकुंठपुर, बैकुंठपुर, बैकुंठपुर कोरिया में आपका झुमका आइलैंड मौजूद है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। ये है आपके झुमका आइलैंड का मैप, ठीक है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा इसका भी लोकार्पण किया गया था, झुमका आइलैंड एक प्रमुख पर्यटन केंद्र के रूप में, इसका टॉप व्यू है, ठीक है, झुमका आइलैंड का ये, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राज्य शासन के द्वारा प्रदेश में 20 जुलाई 2022 से हरेली पर्व से गोमूत्र खरीदी की शुरुआत की गई। दूसरा कथन है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा दुर्ग जिले के पाटन के केसरा गौठान से गोमूत्र खरीदी की शुरुआत की गई। तीसरा है आपका राज्य शासन चार रुपए प्रति लीटर की दर से गोमूत्र की खरीदी कर रहा है। सही उत्तर चुनिए। देखिए गोमूत्र की खरीदी हरेली पर्व में हुआ, ये सही है, लेकिन हरेली जो है ये 20 को नहीं, ये 28 जुलाई था, 28 जुलाई 2022 को, ठीक है। प्रदेश में जो है गोधन न्याय योजना की शुरुआत 20 जुलाई 2020 को हुआ था, उस दिन हरेली था। 20 जुलाई 2020 को हरेली पर्व के दिन गोधन न्याय योजना की शुरुआत हुई, उसी का विस्तार है गोमूत्र खरीदी। 28 जुलाई 2022 को हरेली पर्व के समय जो है इसकी शुरुआत हुई। बाकी दो कथन सही है, तो दूसरा और तीसरा कथन सही है, पहला कथन गलत है। तो डेट याद रखना कब का है, 28 जुलाई 2022। नेक्स्ट देखिए, मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ की शुरुआत किस तिथि को की गई? 28 जुलाई 2022, 15 अगस्त 2022, 2 अक्टूबर 2022 और 11 सितंबर 2022। देखिए ये जो आपका मुख्यमंत्री महतारी रथ न्याय महतारी न्याय रथ जो है ये एक वैन है जिसमें एक बहुत बड़ा एलईडी लगा रहता है, जिसमें महिलाओं के अधिकारों से संबंधित इसमें ऐड दिखाए जाते हैं। इसके अंदर दो महिला एडवोकेट भी रहते हैं। अगर किसी महिला को किसी प्रकार की शिकायत है तो वो उस एडवोकेट से जाकर के परामर्श भी ले सकते हैं। इसकी शुरुआत भी हरेली पर्व के दिन आपके छत्तीसगढ़ महिला आयोग के द्वारा 28 जुलाई 2000 2022 को, यानी कि आपके हरेली पर्व के दिन ही इसकी शुरुआत की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजाति विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश यानी अमरकंटक के सहयोग से प्रदेश के किस जिले में जनजाति विश्वविद्यालय कौशल विकास केंद्र स्थापित स्थापना किया जा रहा है? पहला option A Gorilla Pendra Marwahi, option B Kabirdham, option C Bilaspur और ऑप्शन डी मुंगेली। तो देखिए जो आपके जो गोरेला पेंड्रा मरवाही है, गोरेला पेंड्रा मरवाही के वहां के जो स्थानीय निवासी है वो जो आपके आदिवासी बहुल क्षेत्र है वहां के वो आपके लघु वन उपज से भलीभांति परिचित है। किस लघु वन उपज का प्रयोग किस लिए किया जाएगा, तो उनके मतलब उनकी योग्यता को लेते हुए विश्वविद्यालय कौशल विकास केंद्र की स्थापना गोरिल्ला पेंड्रा मरवाही के लालपुर, ठीक है, लालपुर में जो है आपका इसकी स्थापना की जा रही है। ठीक, इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत की वर्तमान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी भारत की पहली महिला राष्ट्रपति है। राष्ट्रपति चुनाव में छत्तीसगढ़ के कुल विधायक मतमूल्य 11,610 निर्धारित था। छत्तीसगढ़ के एक विधायक का मतमूल्य 129 निर्धारित था। एनडीए की ओर से राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू जी को छत्तीसगढ़ से सर्वाधिक विधायकों का समर्थन मिला। सही उत्तर चुनिए। देखिए ये जो है आपके भारत की वर्तमान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी भारत की पहली महिला राष्ट्रपति है, ये कथन गलत है। पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति है बोला जाएगा तब यह कथन आपका सही होगा। आदिवासी महिला राष्ट्रपति का मतलब ये जो है आपके मयूरभंज, मयूरभंज उड़ीसा से ये बिलोंग करती है और इनका जो आपका आदिवासी समुदाय है वो है आपका संथाल। संथाल आपके अनुसूचित जनजाति या आपके आदिवासी समुदाय से बिलोंग करती है। राष्ट्रपति चुनाव में छत्तीसगढ़ का मतमूल्य 11,610 निर्धारित था, सही है। छत्तीसगढ़ के एक विधायक का मतमूल्य 129 निर्धारित था, यह भी सही है। एनडीए की ओर से, यानी कि जो आपके बीजेपी और उनकी जो अलायंस ग्रुप होते हैं, ठीक है, एनडीए की ओर से राष्ट्रपति पद की जो उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू जी को छत्तीसगढ़ से सर्वाधिक विधायकों का समर्थन मिला, यह गलत है, क्योंकि जो एनडीए है ये बीजेपी लीड करती है, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है, तो यहां से एनडीए कैंडिडेट के राष्ट्रपति को सर्वाधिक समर्थन मिलना पॉसिबल नहीं है। तो कथन ब, कथन दो और तीन सही है। ठीक है, देखिए आ, इसमें जो है आपका, हाँ कथन दो और तीन सही है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश का पहला अंग्रेजी आ, सरकारी अंग्रेजी मीडियम कॉलेज किस जिले में प्रस्तावित है? जो स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल के तर्ज में अब स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी मीडियम कॉलेज की स्थापना यानी कि महाविद्यालय की स्थापना की जाएगी, ठीक है। तो ये option A Korba, option B Raipur, option C Bilaspur, option D Raigarh. तो ध्यान दीजिएगा ये प्रस्तावित है आपके रायपुर में। टोटल दस जिलों में जो है इसकी स्थापना की जाएगी। कौन कौन सा है? एक है आपका रायपुर, दूसरा बिलासपुर, तीसरा अंबिकापुर, चौथा जगदलपुर, ठीक है, पांचवा दुर्ग, छठवां राजनांदगांव, सातवां कांकेर, ठीक है, आठवां महासमुंद, नौवां आपका कोरबा, ठीक है, दसवां रायगढ़। इन टोटल आपके दस स्थानों पर जो है टोटल आपके महाविद्यालय यानी कि सरकारी अंग्रेजी मीडियम कॉलेज यहां पर खोले जाएंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, बैतूल जलप्रपात किस जिले में स्थित है? Option A Bastar, option B Kondagaon, option C Kanker, option D Sukma. ये अभी हाल फिलहाल में खोजा गया एक नवीनतम जलप्रपात है। बैतूल जलप्रपात जो है ये आपके बस्तर जिले के कांगेर घाटी नेशनल पार्क, ठीक है, कांगेर घाटी नेशनल पार्क में जो है आपके बैतूल जलप्रपात खोजा गया है। इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, इससे क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट देखिए, देव पांडुम गुफा किस जिले में स्थित है? यह भी अभी हाल फिलहाल में खोजा गया एक नया गुफा है। Option A Balod, option B Raigarh, option C Kabirdham, option D Surguja. तो ध्यान दीजिएगा, बालोद के डोंडी, बालोद के डोंडी में ये देवपंडुम गुफा स्थित है, ठीक है। सिंगल वन लाइनर है, देखते हुए चलिए। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ की पहली प्लास्टिक रिसाइकलिंग फैक्ट्री कहां स्थापित किया गया है? Option A Babu Semra Bastar, option B Patan Durg, option C Saja Bemetara, option D Pandariya Kabirdham. तो बस्तर जिले के बाबू से बाबू सेमरा में छत्तीसगढ़ का पहला प्लास्टिक रिसाइकलिंग फैक्ट्री स्थापित किया गया है। यह क्वेश्चन ही पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, इसे भी ध्यान से कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है रेलवे का सबसे बड़ा सोलर प्लांट 50 मेगावाट कहां स्थापित किया जा रहा है? Option A Charoda Durg, option B Dongargaon Rajnandgaon, option C Urla Raipur, option D W R S Raipur. तो देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था, छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा सोलर एनर्जी स्टोरेज प्लांट ये स्थापित किया जा रहा है डोंगरगांव राजनांदगांव में। और ये क्या है, रेलवे का सबसे बड़ा सोलर प्लांट 50 मेगावाट का ये स्थापित किया जा रहा है चरौदा यानी कि भिलाई चरौदा दुर्ग में, ठीक है। बहुत बड़े आपके हिस्से में सोलर पैनल वहां पे बिछाए गए हैं। आप दुर्ग रायपुर मार्ग में सड़क पर से ही इसे देख सकते हैं, ठीक है। 500 मेगावाट का है जो कि रेलवे क्वार्टर को विद्युत की सप्लाई करेगा। प्रदेश का पहला एग्रो टूरिज्म की शुरुआत किस स्थान में हुई? एग्रो टूरिज्म का मतलब क्या है, अगर कोई आपके व्यक्ति खेती किसानी सीखना चाहता है तो वो जो है गांव में जाकर के किसानों के घर में रह करके समय बिता करके वहां पे खेती किसानी सीख सकता है, ये एग्रो टूरिज्म कहलाता है, ठीक है। Option A Patan Durg, option B Khapri Raipur, option C Bagod Dhamtari और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। ध्यान दीजिएगा, एग्रो टूरिज्म की शुरुआत हुई है आपके दुर्ग के पाटन ब्लॉक में, जहां पर अगर कोई व्यक्ति चाहे तो पाटन ब्लॉक में जाकर के वहां के किसानों के घर में रह करके खेती किसानी का अनुभव ले सकता है। यह है आपका एग्रो टूरिज्म, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश का सोलहवां निजी विश्वविद्यालय आंजनेय विश्वविद्यालय के स्थापना की मंजूरी किस जिले में मिली है? ये जो आपका सोलहवां निजी यानी कि प्राइवेट सेक्टर का यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है Anjaneya, Anjaneya, option A Korba, option B Bilaspur, option C Durg, option D Raipur. तो ये जो आंजनेय जो आपके विश्वविद्यालय है ये हमारे प्रदेश का सोलहवां निजी विश्वविद्यालय है जो कि आपके नह दरा ग्राम मंदिर हसौद, मंदिर हसौद रायपुर में प्रस्तावित है, ठीक है। मंदिर हसौद रायपुर में प्रस्तावित है। तो ये है आज के लिए, काफी लंबा क्लास हो गया, ठीक है। मैंने जैसे कहा कि एक क्लास में सब चीज पढ़ा पाना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो है आज की इस क्लास में हम कवर किए, काफी लंबा क्लास चला है। अगर मेरे द्वारा किया गया मेहनत आपको थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ थोड़ा सा समय निकाल करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एक लाख सब्सक्राइबर के हम बहुत ही पास है। किसी भी प्रकार के किसी भी क्वेश्चन में डाउट होगा तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और ये हमारे छत्तीसगढ़ करंट अफेयर के मैगजीन को आप अपने नज़दीकी बुक डिपो में जाकर के ले सकते हैं। और साथ ही साथ आप इस CG books cart mobile app में भी जाकर के इस बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए।